Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Chhattisgarh state eligibility test paper 1 के फाइनल रिवीजन के लिए टीचिंग एप्टीट्यूड यूनिट के full syllabus important and most expected questions की सीरीज आज मैं लेकर आई हूँ। इस सीरीज में आप लोगों को एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि कैसे अपडेटेड पैटर्न के हिसाब से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं एंड गारंटेड इसमें से आपको अपकमिंग एग्जाम में एज इट इज क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हर एक क्वेश्चन पर आप लोग ध्यान दीजिए एंड जो भी इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन मैं आपको दूंगी उससे आपके सारे कॉन्सेप्ट्स भी आसानी से क्लियर होते रहेंगे।
Paper 1 के फाइनल रिवीजन के लिए 30 डेज Complete course में लेकर आई हूं, जहां पर स्टूडेंट्स डेली लाइव लेक्चर्स के साथ आपका 100% सिलेबस examination से पहले पूरा करवा दिया जाएगा। इस Complete course में आपको वीडियो लेक्चर्स रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी मिल जाएंगे, जहां पर एग्जाम के लेवल के हिसाब से आपकी तैयारी करवाई जाती है। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट है, जिसमें 30 मॉक टेस्ट इंग्लिश में और 30 हिंदी में आपको मिल जाएंगे। एग्जाम से पहले इन मॉक टेस्ट को अगर आपने अटेम्प्ट कर लिया तो गारंटी है कि आप 100 में से Paper 1 में 80 प्लस स्कोर कर सकते हो। एंड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये 5000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक, जिसमें यूनिट वाइज क्वेश्चंस को अरेंज किया गया है। एंड यकीन रखिए कि इस सीरीज के बाहर से एक भी क्वेश्चन आपको examination में देखने को नहीं मिलेगा। एंड सबसे अच्छी बात यह है कि 50% ऑफ इस न्यू बैच के लिए हम आपको दे रहे हैं। आप सभी को कोई भी डाउट्स है या ज्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए, लेकिन उससे पहले फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट को जरूर अटेम्प्ट करना, जो कि आपको Global Online app पर मिल जाएंगे। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पर आपको सर्च बार में कोर्स का नाम लिखना है। इस तरीके से आपको कोर्स मिलेगा। जैसे ही आप कंटेंट पर जाते हो आपके सामने फ्री वीडियोस है। सेपरेट मेरा कोर्स है जहां पर आप देख सकते हो कितने ज्यादा मॉक टेस्ट है, जितने भी क्लासेस रहते हैं उनके PDF आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। नोट्स आपको अलग से बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एंड ये जो भी वीडियोस हैं ये बहुत सिंपल लैंग्वेज में बनाए गए हैं। एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी करने में आपको बहुत ही ज्यादा हेल्प कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स पूरी इंफॉर्मेशन के लिए आप सभी गिवन नंबर्स पर इजीली कॉन्टैक्ट करके हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
Ministry of Education, Government of India's Swayam platform for offering MOOCs has how many quadrants for designing the courses? बहुत सा सिंपल क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया है कि स्वयं पोर्टल जो कि Ministry of Education Government of India के द्वारा बनाया गया है, इसमें इन्होंने कोर्सेज को डिजाइन करने के लिए कितने क्वाड्रेंट्स यानी कि कितने चतुर्थांश इंट्रोड्यूस किए हैं। ऑप्शंस हैं 2, 4, 6 एंड 8। ये क्वेश्चन सबसे पहले examination में जरूर आता है, तो इसका सही जवाब है 4 क्वाड्रेंट्स, यानी कि 4 चतुर्थांश के ऊपर स्वयं काम करता है। और ये 4 चतुर्थांश है ई ट्यूटोरियल्स, जिसमें कि आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं। सो देखिए स्टूडेंट्स, स्वयं के अंदर अगर आप किसी भी कोर्स में एनरोल होते हैं तो आपके कॉन्सेप्ट और आपके टॉपिक्स क्लैरिटी के लिए आपको ई ट्यूटोरियल्स यानी कि वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में भी कंटेंट मिलता है। ओके, जहां पर बेस्ट टीचर्स आपको बेस्ट वे में पढ़ाते हैं। अगला है ई कंटेंट। ई कंटेंट में आपके PDF Notes आ जाते हैं, ई बुक्स आ जाती हैं जिनको इजीली आप अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड कर सकते हो। अगला है सेल्फ असेसमेंट। सेल्फ असेसमेंट यानी कि आपने कितना समझा, वो को-, कोई भी एक टॉपिक आपको कितना क्लियर हुआ, ये सब अगर देखना चाहते हो तो उसके लिए आपके पास क्विज होते हैं, प्रॉब्लम सॉल्यूशंस होते हैं, मॉक टेस्ट होते हैं, बहुत सी असाइनमेंट्स दी जाती हैं। एंड नेक्स्ट क्वाड्रेंट है discussion forum and web resources. Web resources का मतलब है कि कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक कहाँ से लिया गया है या उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन अगर इंटरनेट पे है तो उसके लिंक्स भी आप लोगों को दे दिए जाते हैं। साथ ही डिस्कशन फोरम का मतलब है कि अगर आपको कोई भी डाउट है, ठीक है, कोई भी परेशानी हो रही है तो वो क्लियर करने के लिए आप अपने कोऑर्डिनेटर से यानी कि अपने टीचर से भी बात कर सकते हो। उस कोर्स में आपके आसपास जो स्टूडेंट्स एनरोल हुए हैं उनके साथ भी डिस्कशन कर सकते हो। तो ये चार इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिसपे सबसे ज्यादा फोकस करता है स्वयं पोर्टल।
आप सभी स्टूडेंट्स को Paper 1 में हेल्प करने के लिए एक फ्री टेलीग्राम ग्रुप में लेकर आई हूँ। Ankita Sood Paper 1 NET SET Preparation नाम से आप इसको सर्च कर सकते हैं। एंड स्टूडेंट्स, इस ग्रुप की खास बात यह है कि आपको कोई भी गाइडेंस चाहिए, आप कोई भी सवाल मुझसे पूछना चाहते हो तो डायरेक्टली मुझसे यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ ही जो भी मेरी क्लासेस रहती हैं उनके PDFs और लिंक्स आपको मिलते रहेंगे ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो एंड बहुत आसानी से आप सभी Paper 1 में एटलीस्ट 100 में से 80 प्लस स्कोर कर सकें। तो आपके प्रॉपर गाइडेंस के लिए ये चैनल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर आप सबको फ्री में ज्वाइन कर लेना है।
Swayam is a platform that facilitates hosting of all the courses taught in classroom from dash to be accessed by anyone where anywhere at any time. Okay, तो यहाँ पर स्वयं की थोड़ी सी डेफिनेशन क्लियर की गई है कि स्वयं एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि आपको बहुत सारे कोर्सेज प्रोवाइड करवाता है। आपको बस ये पूछा है कि कौन सी क्लास से लेकर किस क्लास तक के कोर्सेज को आप कहीं भी कभी भी किसी भी वक्त में एक्सेस कर सकते हो, यानी कि उनसे पढ़ सकते हो। ऑप्शंस हैं class 9 to post graduation, class 8 to post graduation, class 5 till doctorate यानी कि पीएचडी तक, class 7 till post doctoral degree. So इसका सही आंसर है स्वयं हमें कोर्सेज प्रोवाइड करवाता है क्लास 9th से लेकर के पोस्ट ग्रेजुएशन तक। ओके, तो ये चीजें आपको याद रखनी है। करेक्ट आंसर है option number 1। Swayam aims to achieve which of the following three cardinal principles. अब देखो यहाँ पर आपको याद रखना है स्वयं के चार क्वाड्रेंट्स हमने पढ़े।
ठीक है, चार क्वाड्रेंट्स पढ़े। नाइन्थ से लेकर के पोस्ट ग्रेजुएशन तक के कोर्सेज में आप यहाँ पर एनरोल हो सकते हो। एंड स्वयं हमें तीन कार्डिनल प्रिंसिपल्स भी प्रोवाइड करवाता है, यानी कि इसके तीन प्रमुख सिद्धांत होते हैं। कौन कौन से? क्वालिटी, करियर और स्किल्स, यानी कि आपको अच्छी क्वालिटी का कंटेंट देगा, आपका करियर सेट करने की श्योरिटी देगा और आपके स्किल में भी डेवलपमेंट करेगा। एक्सेस, इक्विटी और क्वालिटी। एक्सेस का मतलब है पहुंच, कि आप कहीं भी हो, किसी भी शहर, किसी भी कोने में हो, आप इजीली स्वयं के कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हो। इक्विटी मतलब समानता, आप किसी भी स्कूल में पढ़ते हो, किसी भी कास्ट से हो, किसी भी जगह से हो, सबको बराबर का अधिकार यहाँ पर पढ़ने का है और सबको बराबर लेवल की एजुकेशन दी जाती है। और नेक्स्ट है क्वालिटी। अगला है affordability, quality and equity and quality. So affordability का मतलब होता है कि जैसे कई बार बोला जाता है ना कि कोर्सेज बहुत महंगे हैं, ठीक है, एजुकेशन बहुत महंगी है, तो अफोर्डेबिलिटी का मतलब है कि ये बिल्कुल फ्री हमें मिलता है, सामर्थ्य जिन लोगों के पास पैसे नहीं है वो भी यहाँ पर पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है इनोवेशन, कोलेबोरेशन एंड डाइवर्सिफिकेशन। नवाचार, इनोवेटिव तरीके से पढ़ाया जाता है। कोलेबोरेशन मतलब यहाँ पर बहुत सी चीजें कोलेबोरेट करके भी पढ़ी जा सकती हैं। एंड डाइवर्सिफिकेशन यानी कि विविधीकरण। सो थ्री कार्डिनल प्रिंसिपल्स हैं स्वयं के, एक्सेस, इक्विटी एंड क्वालिटी, कि आपको बेस्ट एजुकेशन दी जाएगी, किसी भी कास्ट, किसी भी रिलीजन, किसी भी स्कूल से आप हो, कहीं से भी बिलोंग करते हो, आप, आपको समानता यहाँ पर रखी जाएगी। और एक्सेस का मतलब है कभी भी कहीं भी बैठकर आप इसको पढ़ सकते हो, अलग से कहीं जाने की जरूरत नहीं है। Who among the following is the national coordinators for engineering courses to be launched on Swayam platform? तो देखिए ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि कितने नेशनल कोऑर्डिनेटर्स हैं स्वयं के, तो टोटल होते हैं नाइन कोऑर्डिनेटर्स। हर एक कोऑर्डिनेटर जैसे इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो कोर्सेज हैं उनके लिए अलग कोऑर्डिनेटर है, मैनेजमेंट के लिए अलग है, ठीक है, इसके अलावा अलग अलग डिपार्टमेंट्स, अलग अलग कोऑर्डिनेटर्स इस तरीके से होते हैं। तो बेसिकली इस क्वेश्चन में आपसे इंजीनियरिंग का पूछा है तो आंसर होगा आपका option number C, that is N P T E L. Exam में कई बार एन पी टी ई एल नहीं लिखा हो सकता, इसकी जगह इसकी फुल फॉर्म लिखी हो सकती है। तो ये मैंने आप लोगों को दे दिया एक होमवर्क क्वेश्चन, जिसका आंसर मुझे कमेंट करके बताइए कि एन पी टी ई एल की फुल फॉर्म क्या होती है। ठीक है, इंजीनियरिंग कोर्सेज जितने भी हैं स्वयं प्लेटफॉर्म के अंदर उन सभी को हैंडल करता है, उनका करिकुलम बनाना, उनके लिए कंटेंट क्रिएट करना, वो सब नेपटेल की जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, Swayam is a programme initiated by government of India, बिल्कुल सही है, and design to achieve six cardinal principles. अभी देखो ये सिक्स कार्डिनल प्रिंसिपल्स बोल रहा है, लेकिन हमने कितने पढ़े हैं, तीन पढ़े हैं, तो ये वाला ऑप्शन गलत है। सेकेंड स्टेटमेंट बोलती है Swayam has been developed corporate Cooperatively by Ministry of Human Resource Development, यानी कि ये एमएचआरडी के द्वारा बनाया गया है, जिसको अभी नाम बदलकर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन रख दिया गया है, and All India Council for Technical Education, MHRD और एआईसीटीई दोनों ने मिलकर क्या किया है, स्वयं को डेवलप किया है। और साथ में इसमें इन्फोसिस जो कि एक बहुत ही बड़ी आईटी कंपनी है उसने भी इनकी मदद की है। तो देखो इसमें सही आंसर क्या है, both the statements are false. MHRD का इसमें रोल जरूर है बट इन्फोसिस का इसमें कोई रोल नहीं है। इस वजह से, सिर्फ इस पॉइंट की वजह से सेकंड स्टेटमेंट आपकी गलत हो गई है। नेक्स्ट है statement 1, course material provided through digital platform like Swayam helps learner to go through it at any time and at any place. तो स्वयं के जैसे और भी जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन एजुकेशनल पोर्टल्स हैं, वो कहते हैं कि आप कभी भी कहीं भी पढ़ सकते हो। बिल्कुल सही कहते हैं। सेकंड ऑप्शन, सेकंड स्टेटमेंट बोलती है discussion boards works as asynchronous medium as anyone can post any question और रिप्लाई एट एनी टाइम। इसमें बोला है कि जो डिस्कशन फोरम वाला एक क्वाड्रेंट है वो एसिंक्रोनस तरीके से काम करता है, जिसमें आपका जब मन कर रहा है आप तब रिप्लाई कर सकते हो। तो कौन सा क्वेश्चन, कौन सा ऑप्शन सही है? दोनों ही सही है। हमने कम्युनिकेशन में पढ़ा था कि एसिंक्रोनस मीडियम क्या होता है। जैसे अभी अगर आप मैसेज कर रहे हो, ईमेल कर रहे हो, तो उसका रिप्लाई सामने वाला कब करेंगे, कितनी देर में करेंगे, उसकी कोई श्योरिटी नहीं है। जैसे ये वीडियो अभी 9 पीएम के लिए मैं बना रही हूँ, 9 पीएम पे बना रही हूँ, ठीक है। आप लोग हो सकता है कुछ लोग 10 बजे इसका रिप्लाई करें जो मैंने होमवर्क क्वेश्चन दिया, कई लोग एक साल बाद भी देख रहे हैं, कई 2 साल बाद भी देख रहे हैं, ठीक है। तो जब आपने वीडियो देखी तब आप रिप्लाई करोगे, तो ये एसिंक्रोनस मीडियम होता है। और सिंक्रोनस होता है जिसमें इमीडिएटली फीडबैक मिलता है, जैसे हमारी लाइव क्लासेस में। Okay, Which of the following is the national coordinator for Swayam for non-technical undergraduate education? So non-technical courses हैं, गैर तकनीकी स्नातक शिक्षा के लिए कौन सा कोऑर्डिनेटर रिस्पॉन्सिबल है? यूजीसी, सीईसी, एनसीईआरटी और नेपटेल। सो करेक्ट आंसर होगा सीईसी। देखिए एनसीईआरटी जो है ये आपका स्कूल एजुकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये मैंने आप लोगों को बता दिया, इंजीनियरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ऑलरेडी स्वयं पोर्टल पर एक थियरी वीडियो मैंने बनाई है जिसमें ये सारे कोऑर्डिनेटर्स को हमने बहुत डीप में पढ़ा था। स्टूडेंट्स अगर अभी तक वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो कमेंट कर दीजिए, मैं उसका लिंक आपके साथ शेयर कर दूंगी। Which of the following statements are true about Swayam? Okay, Swayam is designed to achieve 3 cardinal principles, बिल्कुल सही है।
Swayam is hosting all the courses taught in classroom from ninth till post graduation, बिल्कुल सही। Swayam accesses students continuously and grants degree, तो स्वयं बोल रहा है कि वो बच्चों का मूल्यांकन करता रहता है समय समय पर और साथ ही उनको डिग्री भी देता है। अगला है it can be accessed by anyone anywhere at any place, कि स्वयं के कोर्सेज को हम कभी भी कहीं भी बैठ करके एक्सेस कर सकते हैं। तो सही ऑप्शन बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, that is option number 3। Which of the following is the national coordinator for Swayam for management studies? Okay, so management studies के लिए यहाँ पर पोर्टल नहीं दिया, जैसे पहले अभी तक हमने NPTEL देखा था, UGC देखा था, NCERT हमने देखा, CEC हमने देखा, ठीक है, वैसा यहाँ पर नहीं पूछा। यहाँ पर यूनिवर्सिटीज के नाम, IIM के नाम दिए गए हैं कि मैनेजमेंट के जितने भी कोर्सेज स्वयं के अंदर है तो वो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में कौन सा ब्रांच उनका हैंडल करता है। तो सही आंसर है IIM Bangalore. The current Swayam platform is developed by the Ministry of Education and NPTEL IIT Madras will help of, ठीक है, सो यहाँ पर देखो क्या कहा है, स्वयं प्लेटफॉर्म जो है वो ministry of education and NPTEL के द्वारा बनाया गया है। आईआईटी मद्रास भी थी और इसमें किसका, किसकी हेल्प और उनको मिली है, इन्फोसिस, गूगल, टीसीएस, एचसीएल और परसिस्टेंट सिस्टम, ये सभी आईटी कंपनीज हैं। ओके, तो इसका सही आंसर है A and C only. A group of DTH channels devoted to telecasting educational programs 24/7 basis is called what? So आपसे एक ऐसे प्लेटफॉर्म का नाम पूछा गया है जो कि आपको कुछ DTH चैनल्स यानी कि कुछ टीवी चैनल्स के माध्यम से 24/7 एजुकेशनल प्रोग्राम्स की फैसिलिटी प्रोवाइड करवाता है। तो ऑप्शंस हैं स्वयं, मूक, स्वयं प्रभा या फिर ज्ञान दर्शन। तो सही आंसर होगा option number C, that is Swayam Prabha. तो ये स्वयं प्रभा की डेफिनेशन है। स्वयं प्रभा एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि डीटीएच सर्विसेज के थ्रू आपको 24/7 एजुकेशनल प्रोग्राम्स देता है। आप किसी भी कोर्स में एनरोल्ड हो, कॉलेज में पढ़ते हो, उसके फ्री कंटेंट आपको टीवी चैनल्स के माध्यम से मिल जाते हैं। एंड अपडेटेड डेटा के हिसाब से स्वयं प्रभा में टोटल 40 चैनल्स अभी हैं। Swayam Prabha is an educational learning platform initiated by DTH channels that is available 24/7 through 40 channels. So इसमें कहा है कि 40 चैनल्स हैं, 24/7 रन होते हैं। अब इसमें ये पूछा गया है कि इनिशिएट इसको किसने किया है, ये पहल जो है किन्होंने इसकी शुरुआत की है। ऑप्शंस हैं ministry of human resource and development, जिसको पहले MHRD के नाम से जाना जाता था, बट अभी इसका नाम MOE ministry of education रख दिया गया है। सेकंड ऑप्शन है university grant commission, consortium of educational communication, या फिर All India Council of Technical Education. So इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन कि स्वयं प्रभा पोर्टल जो है ये इनिशिएटिव लिया गया था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये अपडेटेड क्वेश्चन है, अब ऐसे ही क्वेश्चन ज्यादातर एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। स्वयं प्रभा चैनल नंबर एक तरफ दिए गए हैं और दूसरी तरफ उनका नाम दिया गया है। तो मैंने आपको बताया कि आपके पास टोटल 40 चैनल्स हैं अपडेटेड डेटा के हिसाब से। 40 चैनल्स को अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है, जैसे कि मान लीजिए साइंस कैटेगरी के सब्जेक्ट्स हैं, इंजीनियरिंग के अलग सब्जेक्ट्स हैं, तो वो नाम वो लिस्ट आपको याद रखनी है। अब ये लिस्ट कहाँ से मिलेगी ये भी मैं आपको आगे इस वीडियो में एंड तक बता दूंगी। सो देखिए, चैनल नंबर वन का नाम है वागेश, चैनल नंबर टू का नाम है संस्कृति, चैनल थ्री का नाम है प्रबोध और चैनल नंबर फोर का नाम है सरस्वत। सो इस अकॉर्डिंग अगर देखेंगे तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। बहुत आसान है इनका नाम याद रखना, ठीक है, एक दो बार पढ़ लोगे तो इजी हो जाएगा। अभी देखिए ये एक लिस्ट है, जैसे इसमें बताया है चैनल एक से लेकर के दस तक, all these channels are managed by CEC UGC New Delhi. National coordinator जो हैं चैनल एक से लेकर टेन तक के वो हैं प्रोफेसर जगत भूषण नड्डा, जो कि सीईसी न्यू दिल्ली के डायरेक्टर हैं। अब ये चैनल वन है, इसका नाम है Vagesh, channel two Sanskriti, three we have Prabodh, four we have Saraswat, five है प्रबंधन। तो इस तरीके से यहाँ पर टेन चैनल्स के नाम आपके सामने हैं, इनको आपने जरूर देख लेना है, ठीक है। ये एक लिंक है स्वयं प्रभा की ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां पर ये आपको फोर्टी चैनल्स की लिस्ट मिल जाएगी। अब देखो स्टूडेंट्स, इसमें रट्टा नहीं मारना, कंफ्यूजन कुछ भी नहीं होता, बस एक दो बार इसको एग्जाम से पहले पढ़ लेना। जब ऑप्शंस एग्जाम में दिखते हैं ना तो खुद आंसर आपको समझ आ जाता है, ठीक है। Government of India projects, Shodh Ganga, Swayam Prabha, Vidwan और साक्षात। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ये कुछ प्रोजेक्ट्स हैं एंड क्यों वो प्रोजेक्ट बनाए गए हैं। तो अभी बाकी अगर किसी को नहीं भी पता तो स्वयं प्रभा देखिए हम पढ़ रहे हैं। स्वयं प्रभा क्या है? स्वयं प्रभा है DTH educational channels. So B को हम फोर्थ से मैच करते हैं। ओके, सो बी को जब हम यहाँ पर फोर्थ से मैच करेंगे तो इसके ऑप्शंस में कुछ प्रॉब्लम है, हम इसको इस तरीके से यहाँ पर मैं आंसर्स आपको बता देती हूँ। स्वयं प्रभा को हम डीटीएच एजुकेशनल चैनल, ये सबको पता है, राइट। उसके बाद आता है विद्वान। विद्वान में हमारे जितने भी रिसर्चर्स हैं उनके, उनका सारा का सारा ये डेटाबेस है, ठीक है। तो सी को हम फर्स्ट से मैच करेंगे। Then we have Shodh Ganga, ठीक है, Shodh Ganga is thesis database.
सो फर्स्ट को हम सेकंड से मैच करते हैं एंड साक्षात जो है ये है आपका online content delivery platform. Okay, so यहाँ पर आप लोगों ने इस तरीके से आंसर देख लेने हैं। ऑप्शंस में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, इसको आप इग्नोर कर लीजिए। Next is the channels of Swayam Prabha are uplinked from BISAG Hyderabad. तो जितने भी चैनल्स हैं स्वयं प्रभा के अंदर ये हैदराबाद में बायसैग के द्वारा हैंडल किए जाते हैं, अपलिंक किए जाते हैं। सेकंड स्टेटमेंट है Swayam Prabha is an educational programme जिसमें 37 DTH चैनल्स हैं। सो देखिए कितने चैनल्स हैं, 40 चैनल्स हैं। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है और फर्स्ट स्टेटमेंट भी हमारे पास गलत है। ओके, बायसैग हैदराबाद के द्वारा ये हैंडल अपलिंक नहीं किए जाते। नेक्स्ट है in Swayam Prabha channel number 8 physics, science, mathematics, physics, chemistry are related subject is named as. So directly यहाँ पर चैनल नंबर 8 का नाम पूछा गया है, तो देखते हैं इधर जो हमारे पास रिकॉर्ड था इसका नाम है Aryabhata. Channel number 8 is Aryabhata. So यहाँ पर आपको आंसर मिल गया option number 3। Okay, which of the following are online methods of teaching using LMS? एक क्वेश्चन मैं यहाँ पर दे रही हूँ होमवर्क, बताइए LMS की फुल फॉर्म टीचिंग में क्या होती है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया है एंड स्वयं की फुल फॉर्म भी मुझे कमेंट करके बताते रहना। एंड स्टूडेंट्स आप सभी के लिए मैं एक फ्री टेलीग्राम चैनल भी लेकर आई हूँ जहां पर अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं, ठीक है, आपके Paper 1 के कंटेंट को लेकर के या फिर और भी किसी चीज को लेकर के कोई भी सवाल है तो आप उस चैनल को फॉलो कर सकते हो। कोई भी सवाल है शेयर, शेयर कर सकते हो, ठीक है। वो नाम है Ankita Sood paper 1 NET SET preparation, ठीक है। इस चैनल को फॉलो कर लीजिए टेलीग्राम पर। एंड कोई भी सवाल है, कई बार कुछ क्वेश्चन होते हैं जिनके आंसर्स आपको नहीं मिल रहे होते हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर पेपर है जिसके solution आपको नहीं मिल रहे होते हैं, वो सब भी आप यहाँ पर शेयर कर सकते हो, मैं जरूर आपकी हेल्प करूंगी। ऑनलाइन मेथड्स ऑफ टीचिंग है हमारे पास LMS, इसकी फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट करके बताओगे एंड ऑलरेडी इस पे एक डिटेल्ड वीडियो है। Then we have using video call tools, जैसे कि जूम पे लॉकडाउन के टाइम पर आप सभी ने देखा होगा कि जूम पे किस तरीके से लाइव पढ़ाया जाता था बच्चों को, ठीक है। चॉक एंड टॉक पुराना मेथड है, स्वयं एंड स्वयं प्रभा भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स है और फील्ड बेस्ड एक्टिविटी भी आपका ऑफलाइन मेथड है। तो ये बहुत आसान question. Swayam Prabha channel number 7 Kautilya is related to which subject. तो देखिए यहाँ पर ये जो मैंने क्वेश्चन आपको बताया था, चैनल नंबर 7 नाम है कौटिल्य, ये किससे जुड़ा हुआ है? ये है आपका इकोनॉमिक्स, कॉमर्स एंड फाइनेंस। तो देखते हैं economics, commerce and finance, A B and D, ठीक है, A C and D, sorry A C and D. तो ये है आपका सही आंसर। तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। आई होप आप बहुत अच्छे से समझ गए हो कि अपडेटेड पैटर्न में स्वयं प्रभा के क्या-क्या कॉन्सेप्ट्स इंपॉर्टेंट हैं।
नेक्स्ट है Swayam Prabha courses are broadcasted on TV. MOOC MOOCs are only available in English. So MOOC की फुल फॉर्म क्या होती है? Massive open online courses. So massive open online courses जो हैं ये सिर्फ इंग्लिश में नहीं है, ठीक है, ये मल्टीपल लैंग्वेजेस में आपको मिल सकते हैं। एंड स्वयं प्रभा तो आपको बताया ही है कि टीवी में डीटीएच चैनल्स के माध्यम से सर्विसेज देते हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, दूसरी है गलत। Which channel of Swayam Prabha deals with management, library science, information science related subjects? So इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर 5, that is प्रबंधन। तो अच्छे से इन चैनल्स को समझिए, इनको नोट कीजिए। मेरा ये सजेशन है कि अभी नोट करोगे तो ध्यान से नोट करना, एक दो दिन के बाद इसको वापस पढ़ लो और उसके बाद हफ्ते हफ्ते बाद या पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन के बाद एक बार रिवाइज करते रहोगे तो एग्जाम तक बहुत अच्छे से ये चैनल नंबर और हर चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी। एंड स्टूडेंट्स एग्जाम में करेक्ट आंसर्स आपको इजीली आइडेंटिफाई आप फिर कर पाओगे।
मैच द फॉलोइंग, ठीक है। सो जनरली Paper 1 में इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो इवैल्यूएशन में कुछ टाइप्स होते हैं। पहला है formative, summative, criterion referenced and norm referenced. तो इन्हीं से रिलेटेड कुछ डेफिनेशंस हैं, आपको इनको मैच करना है। तो पहली डेफिनेशन है percentile rank and standard scores are used for reporting. यहाँ पे बोला गया है कि किसी भी स्टूडेंट के परसेंटेज, उनकी परसेंटाइल रैंक या फिर उनका जो स्कोर होता है फाइनल एग्जाम में, उसी के थ्रू जो है हम रिपोर्टिंग कर सकते हैं, ठीक है, उनका ओवरऑल इवेल्युएशन कर सकते हैं। तो आपको बताना है कि इन चारों में से इसका राइट आंसर कौन सा होगा। सेकेंड ऑप्शन बोलता है स्टैंडर्ड्स इंडिकेटिव ऑफ मास्टरी, यानी कि किसी एक पर्टिकुलर स्टूडेंट की अगर किसी एक फील्ड में मास्टरी है तो हम उसी स्टैंडर्ड के बेसिस पे उसको इवेल्युएट करेंगे। थर्ड ऑप्शन बोलता है the intention of using it is to identify scope and potential for improvement, ठीक है, तो यानी कि ये कौन सा इवेल्युएशन का टाइप होता है जिसके थ्रू हम किसी पर्सन का पोटेंशियल या फिर उसके स्कोप को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Next option is its intention is to जज लर्निंग स्टैंडर्ड्स। तो वो कौन सा इवेल्युएशन सिस्टम है जिससे हम लोग किसी स्टूडेंट की, किसी लर्नर की लर्निंग स्टैंडर्ड्स को इवेल्युएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे लर्निंग स्टैंडर्ड्स का मतलब है कि अगर मान लीजिए कोई स्टूडेंट, कोई टीचर अपना 100% एफर्ट दे रहे हैं तो हमें बताना है कि स्टूडेंट जो है वो उसमें से कितना परसेंट सीख रहे हैं, वो इस चीज़ को सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये कुछ ऑप्शंस हैं, तो आप लोगों को इनको मैच करना है। तो उससे पहले मैं बता दूं कि फॉर्मेटिव इवेल्युएशन क्या होता है, ठीक है। सो फॉर्मेटिव इवेल्युएशन होता है जैसे कि अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, ठीक है, लेक्चर दे रहे हैं हम लोग, एंड जैसे ही क्लास खत्म होगी उससे पहले हम क्या करेंगे, एक छोटा सा क्वेश्चन पूछेंगे या एक दो क्वेश्चंस आप लोगों से पूछेंगे एंड उसी के बेसिस पे हम लोग आज के लेक्चर को इवेल्युएट करेंगे, ठीक है। इसको बोला जाता है फॉर्मेटिव इवेल्युएशन, यानी कि फटाफट से इसमें इवेल्युएट कर सकते हैं हम किसी को।
नेक्स्ट आता है समेटिव इवेल्युएशन, ठीक है। सो समेटिव इवेल्युएशन के केस में क्या होता है, जब कोर्स हमारा पूरा खत्म हो जाता है, मान लीजिए teaching aptitude हम पढ़ रहे हैं, जब ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम एक क्वेश्चन आंसर सेशन करेंगे, ठीक है। तो इसको बोला जाता है समेटिव इवेल्युएशन। नेक्स्ट आता है क्राइटेरियन रेफरेंस्ड। तो क्राइटेरियन का मतलब होता है कि एक ही पर्सन की, एक कोई लर्नर है, उसी के डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज़ हैं, जैसे कि डांस भी वो अच्छा करते हैं, स्टडीज़ में भी अच्छा है, सिंगिंग में भी अच्छा है कोई स्टूडेंट, ठीक है। तो एक ही पर्सन की डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज़ को हम क्या करेंगे, उन्हीं को आपस में हम लोग इवेल्युएट करेंगे एंड वो स्टूडेंट की जो बेस्ट क्वालिटी होगी उसी में हम उसको फोकस करेंगे कि आप अगर डांस में अच्छे हो तो आप डांस ही कीजिए, ठीक है। नॉर्म रेफरेंस क्या बोलता है, ये बोलते हैं कि इसमें हम स्टूडेंट्स को कंपेयर करते हैं, यानी कि दो स्टूडेंट्स हैं, दोनों स्टूडेंट्स को हम कंपेयर करेंगे, ठीक है, चाहे उनकी स्टडीज के बेसिस पे, उनकी एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज के बेसिस पे, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप लोग देख सकते हो कि कौन सा ऑप्शन किसके साथ मैच करता है। तो इस अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो राइट आंसर होगा हमारे पास ए का option number 3, that is formative evaluation से हम लोग क्या करते हैं, किसी पर्सन की पोटेंशियल या फिर उसके स्कोप को आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है। एंड समेटिव इवैल्यूएशन होता है जिससे कि हम जज करते हैं किसी स्टूडेंट के कंप्लीट लर्निंग स्टैंडर्ड्स को, ठीक है। क्राइटेरियन रेफरेंस आता है जिसमें कि हम उसकी मास्टरी को इंडिकेट करते हैं। ये मैंने आप लोगों को बताया कि एक ही स्टूडेंट के मल्टीपल हॉबीज हो सकती हैं, मल्टीपल ऑप्शंस हो सकते हैं, ठीक है। तो उसमें से जो बेस्ट है हम उसी को सेलेक्ट करेंगे। सो क्राइटेरियन रेफरेंस यानी कि जिसमें उसकी मास्टरी होगी। नॉर्म रेफरेंस आता है जिसमें कि हम लोग उनके परसेंटाइल या फिर उनके स्टैंडर्ड के बेसिस पे स्टूडेंट को जज करते हैं, ठीक है। सो इस अकॉर्डिंग हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 1। तो सेकेंड क्वेश्चन है, in order to monitor students' progress and to modify teaching accordingly, the best method of evaluation is, ठीक है। तो अगर हम लोग किसी स्टूडेंट को मॉनिटर कर रहे हैं कि वो कैसे काम करते हैं, वो कैसे पढ़ते हैं, ठीक है, उनकी कंप्लीट हम प्रोसेस को अगर मॉनिटर करते हैं, तो उसी के हिसाब से अगर हम टीचर जो है अपनी टीचिंग मेथड में मॉडिफिकेशन करते हैं, यानी कि अपनी पढ़ाने के तरीके को बदलने की कोशिश करते हैं, तो वो कौन से इवैल्यूएशन सिस्टम का एक पार्ट माना जाता है, ठीक है। सो पहला आता है formative, summative, qualitative and objective based evaluation, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा हमारे पास formative evaluation, that is option number 1। तो फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन में अगर हम लोग देखें तो मैंने आप लोगों को बताया कि जैसे ही एक क्लास खत्म होती है उससे पहले ही हम एक या दो क्वेश्चंस पूछ के इवेल्युएट करते हैं कि स्टूडेंट्स ने आज कितना सुना एंड उन्होंने आज कितना समझा, ठीक है। तो इसी से हम लोगों को एक आइडिया हो जाता है कि क्या स्टूडेंट्स इंटरेस्ट के साथ हमारी क्लास में सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं, ठीक है। तो अगर तो वो सुन रहे हैं तो किसी भी टीचिंग मेथड में हमें मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड नहीं है क्लास में तो क्या होता है, ठीक है, अगर वो इंटरेस्टेड नहीं है क्लास में तो हमें अपना टीचिंग मेथड चेंज करना होगा, उसमें कुछ मॉडिफिकेशंस करनी होगी। ठीक है, तो ये होता है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन, दैट इज निर्माणात्मक मूल्यांकन। Third question is what is the main objective of formative evaluation. So again यहाँ पे फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन से ही डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। To promote students to next class, किसी भी स्टूडेंट को अगली क्लास में प्रमोट करने के लिए ही क्या फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन होता है। टू एनहांस स्टूडेंट्स लर्निंग, तो जो भी कोई स्टूडेंट सीख रहे हैं उनकी सीखने की कैपेसिटी को एनहांस करना कि वो और अच्छे से समझें, ठीक है। To enhance cooperation in class, यानी कि क्लास में जो है सभी स्टूडेंट्स हमारा सहयोग करें, एक टीचर का सहयोग करें एंड शांति से पढ़ते रहें, तो क्या ये फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन होता है। नेक्स्ट ऑप्शन है to understand the learning difficulties, तो अगर किसी एक स्टूडेंट को सीखने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, वो नहीं समझ पा रहे हैं बार बार हमारे कहने पे भी, तो क्या हमें वहाँ पे फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन यूज़ किया जा सकता है। तो मैक्सिमम स्टूडेंट इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हो सकते हैं option number 4 and option number 2 में। ठीक है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो ऑप्शन नंबर 4 होता है, जहां पे भी लर्नर की लर्निंग डिफिकल्टीज के बारे में बात होती है, इसका मतलब है कि वो होता है डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन। ठीक है, डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन। तो जहां पे भी स्टूडेंट की लर्निंग को हमें एनहांस करना है, उसको एक बेटर स्टेज पे पहुंचाना है, तो वहां पे हमेशा फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन यूज किया जाता है। सो राइट आंसर होगा option number 2। Next question is which type of evaluation focuses on the identification and deficiencies and difficulties of the learner. तो यही क्वेश्चन अभी मैंने आप लोगों को समझाया कि जहाँ पे कोई स्टूडेंट को डिफिकल्टी हो रही है या फिर एक स्टूडेंट है जो डिसेबल्ड है, ठीक है, उनमें काफ़ी जो है डिफिशियंसीज है, वो नहीं चीज़ों को समझ पाते हैं, तो वहाँ पे कौन से इवेल्युएशन के थ्रू हम लोग उनको हैंडल कर सकते हैं। ठीक है, तो पहला है summative, follow up, diagnostic and criterion referenced evaluation. तो इसका आंसर बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, that is option number 3, diagnostic evaluation. ठीक है, तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि समेटिव होता है क्लास, सॉरी समेटिव होता है पूरे कोर्स के एंड में, जो हमारे जैसे फाइनल एग्जाम्स होते हैं, ठीक है। एंड समेटिव इवैल्यूएशन का मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि हम स्टूडेंट्स को नेक्स्ट क्लास में प्रमोट कर सकें। ठीक है, फॉलो अप इवैल्यूएशन होता है जिसमें सिंपल सा हम इवैल्यूएट जैसे करते हैं, ठीक है, रेगुलर बेसिस पे। डायग्नोस्टिक में यही होता है कि किसी भी स्टूडेंट को अगर कोई प्रॉब्लम है, मैं एक टॉपिक बार बार समझा रही हूँ, मैंने अपने जो टीचिंग मेथड्स है उसको भी चेंज किया, मैंने डिफरेंट डिफरेंट टीचिंग एड्स को भी यूज़ किया, ठीक है, तब भी वो स्टूडेंट नहीं समझ पाते हैं, तो हमें क्या करना होता है, डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन करना होता है। ठीक है, एंड ये जो है जनरली यूज़ किया जाता है मेडिकल स्पेशलिस्ट की हेल्प से। एंड डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन जो है वो हैंडीकैप या फिर डिसेबल्ड स्टूडेंट्स जो होते हैं उनके लिए यूज़ किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the purpose of formative evaluation is to monitor progress and plan remedial instruction. यानी कि किसी स्टूडेंट की जो प्रोग्रेस है या जो उसकी प्रगति है उसको रेगुलरली हम जो है निगरानी उस पर रखें, ठीक है, एंड जो रेमेडियल इंस्ट्रक्शंस होते हैं उनको हम प्लान करें। नेक्स्ट है know the understanding of the student. तो स्टूडेंट कितना समझ रहे हैं, वो कितना समझना चाहते हैं या उनका इंटरेस्ट है या नहीं है, तो इसको जानने के लिए क्या हम फॉर्मेटिव इवेल्युएशन करते हैं। नेक्स्ट है know the teachers objectives are fulfilled. अगर हम देखना चाहते हैं कि जो हमारे ऑब्जेक्टिव हैं, जो हम आज क्लास में किसी पर्सन को, किसी स्टूडेंट को सिखाना चाहते थे, तो क्या हमने अपने गोल को, अपने ऑब्जेक्टिव को फुलफिल किया है या नहीं किया है। असाइन ग्रेड्स, तो क्या फाइनल में जो हम लोग ग्रेड्स असाइन करते हैं स्टूडेंट को वो फॉर्मेटिव इवेल्युएशन के थ्रू होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आप लोग देख रहे होंगे कि मैक्सिमम क्वेश्चंस जो है वो फॉर्मेटिव एंड डायग्नोस्टिक से ही आ रहे हैं। एंड जो हमारी थ्योरी लेक्चर सीरीज थी वहाँ पे हमने डिटेल में इन चीज़ों को डिस्कस किया है, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ मैंने आप लोगों को समझाने की कोशिश की है, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियोस अभी तक नहीं देखी है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगी, आप लोग प्लीज़ उसको चेक कर सकते हो, ठीक है। तो फॉर्मेटिव का जो मेन एम होता है वो होता है किसी भी स्टूडेंट की प्रोग्रेस को मॉनिटर करना, ठीक है, एंड उनकी जो रेमेडियल इंस्ट्रक्शंस होती है उसको हम लोग प्रॉपरली प्लान करें, ये भी इसी के अंडर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is indicative of innovations in evaluation system at present. ठीक है, सो इवैल्यूएशन सिस्टम जो होता है उसमें इंडिकेटिव जो है इनोवेशन से रिलेटेड लेटेस्ट क्या चल रहे हैं, प्रेजेंट में क्या चल रहे हैं। तो पहला है semesterization system, project based evaluation system, choice based credit system and objective based evaluation system. ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव बेस्ड का मतलब सिंपली है कि जो हमारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होते हैं वो, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा होगा, अगर आप लोगों ने टॉपिक नहीं भी पढ़ा है, आप लोगों ने सिर्फ अभी तक यूजीसी नेट Paper 1 का सिलेबस भी देखा होगा, तो भी आप लोग इसका आंसर कर सकते हो, क्योंकि वहां पे एक टॉपिक बहुत क्लियरली मेंशन किया गया है, दैट इज CBCS, जिसको बोला जाता है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। ठीक है, सो इसमें इनोवेशन क्या है, ठीक है, इसमें इनोवेशन ये है कि चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के थ्रू स्टूडेंट्स अपने चॉइस के सब्जेक्ट्स को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, एंड उसी के बेसिस पे उनको क्रेडिट भी दिए जाएंगे। एंड इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है कैफेटेरिया लाइक सिस्टम। जैसे कैफे में क्या होता है, यहाँ पे मल्टीपल चेयर्स लगी हुई हैं, ठीक है, हमें जो भी ऑर्डर करना है हम क्या करते हैं, काउंटर पे जाते हैं, ठीक है, अपनी इच्छाओं के हिसाब से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से हम ऑर्डर करते हैं। फिर चाहे वो पेस्ट्रीज़ के सेक्शन में हम ले लें या फिर किसी और फास्ट फूड फूड के सेक्शन में हम लोग ले लें, ठीक है, यानी कि हम अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग जो है चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसको बोला जाता है कैफेटेरिया लाइक सिस्टम, ठीक है। सो इसमें क्या होता है, स्टूडेंट्स जैसे मान लीजिए कि कोई नॉन मेडिकल के स्टूडेंट है, ठीक है, नॉन मेडिकल स्टूडेंट है, तो उन्होंने 5 सब्जेक्ट्स में से अपने जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं उनको तो सेलेक्ट किया ही, इसके अलावा अगर उस स्टूडेंट को हिस्ट्री में भी इंटरेस्ट होगा तो वो हिस्ट्री अलग से सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर उनको अगर डांसिंग में भी, अ, अगर इंटरेस्ट होगा तो वो डांसिंग को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड ये जितने भी एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स होते हैं इनके जो क्रेडिट होते हैं ये भी हमारे फाइनल इवेल्युएशन में ऐड किए जाते हैं, ठीक है। एंड इसमें जो भी ओपन स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए कोई भी टाइम लिमिट नहीं होती है, वो इजीली क्या कर सकते हैं, जब भी उनका मन करता है तब पढ़ सकते हैं एंड जैसे भी जितना टाइम भी वो चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये होता है CBCS। Next question is, when the test data tell us about a student's level of proficiency in a defined area, the procedure of evaluation is called. ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों ने कंफ्यूज नहीं होना है, सिंपल सी चीज़ देखनी है कि जो भी यहाँ पे बोला गया है वो है टेस्ट डेटा, ठीक है। एंड जो स्टूडेंट के लेवल ऑफ प्रोफिशिएंसी है, यानी कि एक स्टूडेंट जो है उसमें क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, क्या क्या चीज़ें हैं, जैसे एक स्टूडेंट अगर डांस भी अच्छा करता है, ठीक है, एक स्टूडेंट अगर सिंगिंग में अच्छा है, स्टडीज़ में भी अच्छा है, ठीक है, तो डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में स्टूडेंट क्या इंटरेस्ट है, ठीक है, तो उसमें किस बेसिस पे हम उस स्टूडेंट को इवेल्युएट करेंगे। तो इसका आंसर भी आप लोग मेरे ख्याल से एक सेकंड में दे सकते हो, क्योंकि डिटेल में मैं आप लोगों को अभी प्रीवियस 6 क्वेश्चंस में बता चुकी हूँ, ठीक है, कि एक ही स्टूडेंट के डिफरेंट जो प्रॉपर्टीज हैं, डिफरेंट जो उसके एम्स होते हैं, इंटरेस्ट होते हैं, उनको हम किस बेसिस पे इवेल्युएट करते हैं, क्राइटेरियन रेफरेंस्ड टेस्टिंग के बेसिस पे इवेल्युएट करते हैं। Next question is, which of the following types of assessment is conducted periodically with an eye on standard? ठीक है, सो आई ऑन स्टैंडर्ड यानी कि एक फाइनल स्टैंडर्ड को लेकर के जिसके थ्रू हम किसी पर्सन को ग्रेड प्रोवाइड करवा सकते हैं, उनकी फाइनल परसेंटेज दे सकते हैं, उनका फाइनल इवैल्यूएशन कर सकते हैं, तो उसमें कौन सी असेसमेंट जनरली यूज की जाती है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा हमारे पास, फाइनल जजमेंट जो होती है, फाइनल असेसमेंट जो होती है वो होती है समेटिव असेसमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what are the advantages of CBCS। अभी मैंने आप लोगों को बताया चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। तो पहला ऑप्शन है focuses on student centric education. Second option बोलता है स्टूडेंट सेंट्रिक का यहाँ पे क्या मतलब होता है कि जो भी स्टूडेंट है उसी के अकॉर्डिंग टीचर पढ़ाएंगे, स्टूडेंट अपने टाइम के अकॉर्डिंग, अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग जो है, सॉरी, अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग जो है वो सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन बोलता है it allow students to choose interdisciplinary and intradisciplinary courses.
यानी कि स्टूडेंट, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि नॉन मेडिकल स्टूडेंट अपने मेन सब्जेक्ट्स के साथ हिस्ट्री भी सेलेक्ट कर सकता है, योगा में इंटरेस्ट है तो योगा क्लासेस भी सेलेक्ट कर सकता है, एंड इनके भी जो क्रेडिट है वो ऐड होंगे हमारे फाइनल इवेल्युएशन में, ठीक है। तो इसका मतलब होता है interdisciplinary and intradisciplinary. Next आता है make education as per with global standards, यानी कि पूरे ग्लोबल लेवल पे कौन से स्टैंडर्ड से इवेल्युएशन किया जा रहा है, तो सीबीसीएस के थ्रू क्या हम उन ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को मैच कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन बोलता है makes it easy to estimate the performance level of students in terms of marks, ठीक है। तो क्या यहाँ पे हम लोग सिर्फ मार्क्स के बेसिस पे ही एक स्टूडेंट को इवेल्युएट करते हैं या नहीं करते हैं? तो मैं आप लोगों को एक बात ये भी बताना चाहती हूँ कि इवेल्युएशन सिस्टम में, अब जैसे आप लोग टीचिंग फील्ड में जाने वाले हो, तो इवेल्युएट हम किसी स्टूडेंट को कैसे करते हैं, सिर्फ उसकी स्टडीज़ के बेसिस पे ही इवेल्युएट नहीं करते हैं, ठीक है। कि बहुत गलत मेथड होता है। एक स्टूडेंट है, अगर मान लीजिए कि वो स्टडीज़ में वीक है लेकिन वो डांसिंग में बहुत अच्छा है, ठीक है, वो डिबेट में बहुत अच्छे हैं, उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी हैं, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है कि वो स्टडीज़ में कुछ नहीं कर पाए तो वो आगे फ्यूचर में कुछ भी नहीं कर सकते। तो इस बेसिस पे कभी भी किसी स्टूडेंट को इवेल्युएट नहीं करना चाहिए। हो सकता है कि वो डांस में ही अपना नाम बहुत अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यही बोला गया है कि स्टूडेंट्स को सिर्फ मार्क्स के बेसिस पे ही क्या हम इवेल्युएट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आता है offers flexibility for students to undertake studies at different times and at different institutions, ठीक है। तो क्या सीबीसीएस हमें अलाउ करता है कि एक स्टूडेंट किसी भी समय पे कहीं पे भी बैठ के कभी भी अपने टाइम के अकॉर्डिंग क्लासेस अटेंड कर सकते हैं? सो, यहाँ पे राइट आंसर होगा option number 3, that is A B C and D, A B C and sorry E, ठीक है। तो ऑप्शन जो सेलेक्ट किए हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड जो हमने सेलेक्ट नहीं किए हैं उसका रीजन ये है कि मार्क्स के बेसिस पे हम किसी को इवेल्युएट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास, during teaching when a teacher uses process questions which of the following types will have dominance, ठीक है। तो कौन सा टाइप यहाँ पे यूज किया जाता है मेनली, ठीक है, जब एक टीचर जो है क्वेश्चंस पूछते हैं। तो पहला है डायरेक्ट क्वेश्चन, यानी कि जैसा हमने पढ़ाया एज इट इज हम क्वेश्चन पूछ देंगे, डायरेक्ट क्वेश्चनिंग होगी। दूसरा है हायर ऑर्डर क्वेश्चंस, उच्च क्रम के प्रश्न, ठीक है, जितना पढ़ाया है उससे हायर लेवल के क्वेश्चंस अगर वो पूछते हैं। नेक्स्ट आता है convergent questions. Next is indirect questions, यानी कि सिंपल सा टॉपिक था उसी टॉपिक से क्वेश्चन चाहे इजी होगा लेकिन वो क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं होगा, वो इनडायरेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास कॉन्सेप्ट्स बेस्ड क्वेश्चंस।
ठीक है, तो यहाँ से एक बात तो बिल्कुल क्लियर आप लोगों को हो जानी चाहिए, अगर हम एलिमिनेशन मेथड यूज करें तो direct question and indirect question जो है वो साथ में कभी भी नहीं आ सकते। तो ए एंड डी जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को अगर साथ में नजर आता है तो वो पहले ही एलिमिनेट कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा, पहला तो होगा हायर ऑर्डर क्वेश्चंस। ठीक है, सो टीचर अगर किसी टीचिंग के टाइम पे, ठीक है, क्वेश्चंस को प्रोसेस करते हैं, क्वेश्चंस आप लोगों को पूछते हैं, उनका यूज करते हैं, तो वो हमेशा हायर ऑर्डर क्वेश्चंस ही होने चाहिए। ठीक है, तो दूसरा ऑप्शन आता है हमारे पास कि इनडायरेक्ट क्वेश्चंस होने चाहिए। अगर मैं आप लोगों को डायरेक्ट पूछ लूँ, एग्जाम में ही पूछ लूँ डायरेक्टली कि फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन की बेसिक डेफिनेशन बताओ, तो क्या होगा, उस इवैल्यूएशन का क्या फ़ायदा, उस क्वेश्चन का क्या फ़ायदा, क्योंकि ये तो बहुत ईजी है। ठीक है, तो थोड़ी सी डिफिकल्टी लेवल जो है वो हर एक क्वेश्चन में, हर एक चीज़ में होना ज़रूरी होता है। ठीक है, सो यहाँ पे आएगा इनडायरेक्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट आता है कॉन्सेप्ट्स बेस्ड क्वेश्चन, यानी कि जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ाया, जैसे कि जब हम लोगों ने इवैल्यूएशन सिस्टम का थ्योरी सीरीज किया था तो वहाँ पे वीडियो के एंड में मैंने आप लोगों से दो क्वेश्चंस पूछे थे, तो वो किस पे बेस्ड थे, वो सिर्फ इवैल्यूएशन सिस्टम पे ही बेस्ड थे, किसी और टॉपिक से क्वेश्चन नहीं थे, तो इसको बोला जाता है concept based questions. So right answer होगा हमारे पास option number 4, that is B, D and E only. Instructions which encourages live participation and interaction through online classes are called, यानी कि ऑनलाइन क्लासेस में जो भी हमारी स्टूडेंट्स की पार्टिसिपेशन होती है, जो भी उनकी इंटरेक्शन होती है, उसको क्या बोला जाता है। तो पहला ऑप्शन है सिंक्रोनस इंस्ट्रक्शन, सेकंड ऑप्शन है एसिंक्रोनस, थर्ड है ट्रेडिशनल एंड फोर्थ है थियोरेटिकल इंस्ट्रक्शंस। तो सबसे पहले आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि थियोरेटिकल इंस्ट्रक्शंस क्या होती हैं। अब जैसे थ्योरी लेक्चर्स होते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन, किसी की भी हम बात कर सकते हैं। थ्योरी लेक्चर्स में क्या होता है, सिर्फ हम आप लोगों को नोट्स बनाएंगे, हम आपको कॉन्सेप्ट्स नहीं समझाएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की हेल्प से आपको नहीं बताएंगे कि कैसे इनको सॉल्व करना है, बस नोट्स आप लोगों के कंप्लीट करवाएंगे, उसको बोला जाता है थियोरेटिकल इंस्ट्रक्शंस। सेकेंड ऑप्शन है ट्रेडिशनल। सो ट्रेडिशनल मेथड यानी कि जो हमारी पारंपरिक तरीका होता है पढ़ाने का, उसमें क्या होता है कि टीचर क्लास में आएंगे, स्टूडेंट्स को इंस्ट्रक्शंस देंगे, जो भी टॉपिक है वो पढ़ाएंगे एंड चले जाएंगे। ठीक है, एंड इस तरह का मेथड जो होता है वो बेसिकली होता है टीचर सेंट्रिक मेथड। ठीक है, टीचर सेंट्रिक मेथड यानी कि ट्रेडिशनल इंस्ट्रक्शनल इंस्ट्रक्शंस में क्या होता है, ना ही कोई फीडबैक होता है, ना ही स्टूडेंट एंड टीचर के बीच में ज्यादा इंटरेक्शंस होती है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है कि जो लाइव पार्टिसिपेशन में ज्यादा से ज्यादा इंटरेक्शन जो है वो ऑनलाइन क्लासेस में इन्वॉल्व करते हैं। ठीक है, तो अब आता है नेक्स्ट एसिंक्रोनस एंड सिंक्रोनस।
तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। तो पहले मैं बताती हूँ आप लोगों को कि एसिंक्रोनस क्या होता है। सो, जो भी रिलैक्स, रिलैक्स हमारा शेड्यूल होता है, अब जैसे ये वाली वीडियो हमारी लाइव वीडियो नहीं है, ठीक है, तो ये क्या है, इसमें स्टूडेंट रिलैक्स है कि हमें क्लास जरूरी नहीं है कि एक फिक्स टाइम पे अटेंड करनी है, जब वो फ्री है, जब उनके पास टाइम है, वो उस अकॉर्डिंग क्लास को अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये होता है एसिंक्रोनस। इसका मतलब है कि इसमें क्या आती हैं, इसमें रिकॉर्डेड वीडियोस आती हैं, ठीक है। तो लास्ट जो होता है हमारे पास सिंक्रोनस इंस्ट्रक्शंस, ये होता है हमारा रियल टाइम रन से रिलेटेड, ठीक है, ये होता है रियल टाइम रन से रिलेटेड, यानी कि यहाँ पे हम लोग ऑनलाइन क्लासेस, यहाँ पे हम लोग लाइव क्लासेस की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब जैसे Paper 1 की हमारी लाइव क्लासेस भी होती हैं, वहां पे क्या होता है, डायरेक्ट इंटरेक्शन होती है, ठीक है। आप लोग, अ, चैट पे हमें कुछ भी बोलते हो, हम उसका रिप्लाई करते हैं, उसको बोला जाता है सिंक्रोनस, ठीक है। इसमें जो भी स्टूडेंट होते हैं, जो भी टीचर होते हैं या फिर इंस्ट्रक्श-, इंस्ट्रक्टर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, सेम टाइम पे क्लास को अटेंड करते हैं फ्रॉम डिफरेंट लोकेशंस, ठीक है। सो यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि जिधर भी लाइव पार्टिसिपेशन की बात आए, इसका मतलब है सिंक्रोनस की बात हो रही है, ठीक है। एंड जहां पे भी आप लोगों को टर्म नजर आएगी फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है, जहां पे भी फ्लेक्सिबिलिटी नजर आएगी, इसका मतलब है कि एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन या एसिंक्रोनस इंस्ट्रक्शंस की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। ट्रेडिशनल का जो की पॉइंट है वो है कि ये होता है टीचर सेंट्रिक मेथड, ठीक है। थ्योरेटिकल थ्योरी तो आप लोगों को फिर पता ही है, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 1। सेकेंड क्वेश्चन है हमारे पास असर्शन एंड रीजन से रिलेटेड। सो इस तरह के क्वेश्चन Paper 1 में बहुत बार पूछे जाते हैं। सो इनके बीच में आप लोगों को पहले मैं बता दूं क्या करना है। रीजन से पहले आपने बिकॉज अपनी तरफ से ऐड कर देना है, ठीक है। अब देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। असर्शन बोलता है कि students can access to information from anywhere and anything they want, ठीक है। कहीं से भी कभी भी कोई स्टूडेंट इंस्ट्रक्शन को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है, कहीं से भी कभी से भी सीख सकते हैं। दूसरा आता है रीजन, क्योंकि mobile learning help to overcome the physical constraints of classroom and acquired mobility. तो यहाँ पे ये बोला गया है कि ये क्यों पॉसिबल है, क्योंकि हम लोग मोबाइल यूज कर रहे हैं, मोबाइल लर्निंग यूज कर रहे हैं, ठीक है। सो, आप लोगों को ये स्टेटमेंट सेलेक्ट करनी है, both A and R are correct, ठीक है। यहाँ पे बोलते हैं कि असर्शन और रीजन दोनों करेक्ट हैं एंड जो आर है, जो रीजन है, वो असर्शन की एक बिल्कुल करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। ऑप्शन नंबर 2 बोलता है कि आर और ए दोनों करेक्ट हैं, लेकिन जो रीजन है वो इससे मैच नहीं कर रहा, वो इसका करेक्ट रीजन नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर 3 बोलता है ए जो है वो करेक्ट है लेकिन आर गलत है। यहाँ पे ये बोला गया है कि स्टूडेंट कहीं से भी पढ़ सकते हैं लेकिन इसमें मोबाइल का कोई रोल नहीं है। Next option is A is incorrect and R is correct, ठीक है।
यानी कि स्टूडेंट कहीं से भी कभी भी नहीं पढ़ सकते, लेकिन मोबाइल जो है वो एक फिजिकल कंस्ट्रेंट को ओवर ओवरकम करने में हेल्प करती है। तो यहाँ पे बोला गया है कि ए इनकरेक्ट है और आर जो है वो करेक्ट है। तो एक बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप लोग इसको रिलेट कर सकते हो इसी मेथड से जो मैंने आप लोगों को बताया, यहाँ पे बिकॉज ऐड करना है, ठीक है। तो देख सकते हो कि स्टूडेंट कभी भी पढ़ सकते हैं। अब आप लोगों ने देखा होगा कि ऑनलाइन क्लासेस पे ही मेजरली फोकस किया जा रहा है आजकल, ठीक है। तो स्टूडेंट कभी भी कहीं से भी पढ़ सकते हैं अगर उनके पास मोबाइल है, ठीक है। So option number one is the right answer, ठीक है, कि आर जो है वो ए की करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें मोबाइल लर्निंग की, इसका मतलब है we are talking about e learning, ठीक है, यानी कि हम लोग इलेक्ट्रॉनिकली इंटरनेट और डिजिटल मीडिया के थ्रू क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, कुछ सीख रहे हैं। Next question is again assertion and reason. So assertion यहाँ पे बोलता है कि in conventional method, so conventional को बोला जाता है traditional method. In conventional method of teaching teacher carries too much responsibility, यानी कि टीचर जो है वो बहुत ज्यादा जिम्मेदारी लेकर बैठ जाते हैं किसी स्टूडेंट को पढ़ाने की, ठीक है, किसी भी क्लास में स्टूडेंट को पढ़ाने की, to make sure everything they are teaching is understood by the students. यानी कि वो इतना अपने सिर पे बोझ ले लेते हैं, इतनी जिम्मेदारी ले लेते हैं कि जो हम पढ़ा रहे हैं, जिस तरीके से हम पढ़ा रहे हैं, वो स्टूडेंट को समझ आना चाहिए। सो, उसका रीजन ये बताया गया है कि conventional method of teaching is all about memorization and recitation. So memorization and recitation का मतलब होता है सिंपल इसको याद रखना या फिर उसको रट्टा मारना। तो ट्रेडिशनल मेथड का मीनिंग मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, तो आप लोग यहाँ पे इसको रिलेट कर सकते हो कि क्या ट्रेडिशनल मेथड में कन्वेंशनल मेथड में सचमुच में चीज़ों को याद करवाया जाता था या नहीं करवाया जाता था, ठीक है। सो, आप लोगों ने अगर अपने पेरेंट्स से कभी बात की होगी, उनसे ये सुना होगा कि उस समय पे काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे होते थे जो कि मैथ्स के क्वेश्चंस एज इट इज याद करते थे, ठीक है, यानी कि ट्रेडिशनल मेथड में वो मेमोराइजेशन एंड रेसिटेशन यूज किया करते थे, ठीक है। सो इस अकॉर्डिंग हमारा राइट आंसर होगा option number two, that is A and R दोनों करेक्ट है एंड जो आर है वो ए की करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। Next question is teaching aids are important because. So teaching aid का मतलब होता है कुछ ऐसी सामग्रियां, कुछ ऐसी चीजें जो कि टीचिंग में यानी कि पढ़ाने में किसी पर्टिकुलर टीचर को हेल्प करती हैं। अब जैसे मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ तो यहाँ पे कौन हमें हेल्प कर रहा है, इंटरनेट हेल्प कर रहा है, ठीक है, लैपटॉप है हमारे पास, पेन टैब है हमारे पास, तो ये सब चीजें हैं टीचिंग एड्स। तो इनका इंपॉर्टेंट क्यों बताया गया है, they are cheap and easily available, कि फटाफट से मिल जाती हैं, बहुत सस्ती होती हैं। Minimum training is required to use them effectively, कि ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं होती है। Next is they reduce the burden of the teachers. Next option बोलता है they provide clarity and generate a clear picture of the concept, यानी कि इसके थ्रू हम लोग स्पष्टता से जो है किसी स्टूडेंट को कुछ चीजें समझा सकते हैं, ठीक है।
तो आप लोग अब सभी ऑनलाइन पढ़ रहे हो, ठीक है। तो अगर हम ऑनलाइन टीचिंग एड की ही बात करें यहाँ पे, तो भी आप लोग इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो क्या ऑनलाइन टीचिंग सस्ती है? नहीं है, इजीली अवेलेबल नहीं है, ठीक है। दूसरा आता है कि इसमें ट्रेनिंग की कम जरूरत पड़ती है, ये ऑप्शन भी बिल्कुल गलत है। कई टीचर्स ऐसे हैं जिनको नॉलेज बहुत है, ऑफलाइन वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, लेकिन उनको लैपटॉप यूज करना नहीं आता, वो इंटरनेट एक्सेस नहीं कर सकते या फिर उनके पास ये सब फैसिलिटीज नहीं है, ठीक है। तो इसमें बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ती है। They reduce the burden of the teacher, बिल्कुल गलत है, इससे बर्डन बहुत बढ़ जाता है, ठीक है। टीचिंग एड से बर्डन कई बार बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। एंड इसके थ्रू क्या होता है, ये हमें क्लैरिटी प्रोवाइड करवाते हैं एंड क्लियर पिक्चर प्रोवाइड करवाते हैं एक कॉन्सेप्ट की। तो वो कैसे करवाते हैं, जैसे मान लीजिए कि कोई चीज़ मैंने आपको समझानी है, तो अगर हम डायग्राम को यूज़ करते हैं या फिर अगर मैं आप लोगों को मैप के थ्रू किसी चीज़ को समझाना चाहती हूँ तो वो टीचिंग एड्स हैं। इसके थ्रू स्टूडेंट्स ईजिली कॉन्सेप्ट्स को समझते भी हैं एंड उनको ज़्यादा टाइम तक के लिए याद भी रख सकते हैं, ठीक है। Next question is the internet can be considered as a teaching aid since it, यानी कि इंटरनेट को एक टीचिंग एड बोला जाता है, तो इसके पीछे क्या रीजन है? Acts as a mean of transmission of visual, auditory and audio visual teaching and learning resources, ठीक है। तो यहाँ पे यही बोला गया है कि ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह पे किसी चीज को लेकर जाना, ठीक है। अब जैसे इंफॉर्मेशन है या फिर कोई भी नॉलेज है, अभी मैं आप लोगों को कुछ नॉलेज दे रही हूँ, कुछ इंफॉर्मेशन दे रही हूँ, तो उसको एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंचाने को बोलते हैं ट्रांसमिशन। तो विजुअल, ऑडिटरी यानी कि सिर्फ आवाज, ऑडियो विजुअल जैसे कि अभी हम इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो क्या इसके लिए इंटरनेट हेल्पफुल है, इसके लिए इसको टीचिंग एड में इंक्लूड किया गया है। सेकेंड ऑप्शन बोलता है plays an important part in interpersonal communication between student as well as the teacher, यानी कि एक स्टूडेंट एंड एक टीचर अगर इंटरेक्ट करना चाहते हैं, आपस में क्या करना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, तो इंटरनेट उसमें बहुत एक अच्छा रोल प्ले करता है। नेक्स्ट है both A and B, none of the above. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो इंटरनेट है उसकी हेल्प से हम इंटरेक्ट कर सकते हैं, स्पेशली अगर लाइव क्लास चल रही हो तब तो बहुत ही अच्छे से इंटरेक्शन हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। हमारा अगला क्वेश्चन है असर्शन एंड रीजन, ठीक है। सो असर्शन बोलता है कि teaching aids make lessons more enjoyable, clear and comprehensible for all the students, यानी कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं सबके लिए क्या होता है, एक इंजॉयबल मेथड है ये टीचिंग एड्स को अगर हम यूज करते हैं। यानी कि अगर मैं आप लोगों को हिस्ट्री पढ़ा रही हूँ तो मान लीजिए कि हम लोग झांसी की रानी का कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो मैं अगर झांसी की रानी की फोटो आप लोगों को दिखा दूं या उनकी स्टोरी को एक रोल प्ले की तरह हम लोग ऐड करें, ठीक है, समझाएं, तो क्या होगा, आप लोग इजीली समझोगे। तो ये इंजॉयबल है, क्लियर जो है कॉन्सेप्ट है, ठीक है।
रीजन बोलता है कि teaching aids can only be used in intermediate level of learning process to enrich vocabulary and knowledge. तो ये बोलते हैं कि सिर्फ वोकैबुलरी यानी कि शब्दावली और अपना नॉलेज, अपना ज्ञान बढ़ाने के लिए ही हम टीचिंग एड्स को यूज करते हैं, ठीक है। तो यस, इससे नॉलेज तो बढ़ता ही है, लेकिन इसका वोकैबुलरी से ज्यादा लेना देना नहीं है, ठीक है। एंड इसमें बोला गया है ओनली बी यूज्ड, ठीक है। ओनली बी से यहाँ पे इन्होंने ये बता दिया कि सिर्फ इसी चीज के लिए यूज किया जाता है। तो सिर्फ इस कॉन्सेप्ट की वजह से क्या हो सकता है, हमारा रीजन जो है इस क्वेश्चन में वो गलत हो सकता है। तो ए जो करेक्ट स्टेटमेंट है एंड रीजन उसका गलत है। So option number 3 is the right answer. Next question बोलता है which of the following tools is a collaboration tool for providing virtual classroom environment. ठीक है, a lab, a view tutorial and a learner. ठीक है, सो यहाँ पे ए का मतलब क्या है सबसे पहले ये पता होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। सो इससे पहले ये मैं आप लोगों को बताती हूँ कि वर्चुअल क्या होता है। वर्चुअल का मतलब होता है नॉट रियल, ठीक है, आभासी कक्षा, यानी कि क्लासरूम पूरा है। अब जैसे यहाँ पे हमारी डेली लाइव क्लासेस होती हैं, ठीक है। सो लाइव क्लास में क्या होता है, आप लोग अवेलेबल होते हो, टीचर पढ़ा रहे हैं, आप लोग को कोई क्वेरी है आप पूछ रहे हो, हम जवाब दे रहे हैं, ठीक है, सब चीजें वैसे ही चल रही हैं। लेकिन ये क्या है, ये सब चीजें रियल नहीं है, ये सब चीजें वर्चुअल हैं, ठीक है। तो इसमें बोला गया है कि कौन से टूल्स जो हैं वो वर्चुअल क्लासरूम एनवायरनमेंट को कोलेबोरेशन के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है option number 2, that is a view. A tutorial होता है, जैसे कि अभी हम लोग इंटरेक्ट कर रहे हैं, लाइव लेक्चर्स नहीं है, रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, ठीक है, इनको ट्यूटोरियल्स बोल सकते हैं। लर्नर भी सिंपल सी चीज है। तो यहाँ पे व्यू जो है एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है, ठीक है। सो ए व्यू का मतलब होता है virtual interactive environment for work groups, virtual interactive environment for work groups, ठीक है। एंड यहाँ पे ए का मतलब है अमृता, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक ई लर्निंग एक्सपीरियंस है that is almost as good as real classroom experience developed by Amrita e learning research lab, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे ए लिखा गया है क्योंकि Amrita e learning research lab ने इसको डेवलप किया है, ठीक है। Next question is which of the following is a non projected visual aid. तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, नॉन प्रोजेक्टेड। सो प्रोजेक्टर आप लोगों ने देखा होगा, जैसे प्रेजेंटेशन चलती है क्लासरूम में प्रोजेक्टर की हेल्प से, उसी चीज को एक व्हाइट बोर्ड पे जो है या व्हाइट वॉल पे इस तरह से प्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। तो कौन सी चीज इसमें यूज नहीं की जाती? पहली है स्लाइड, OHP that is overhead projector, तो इसके तो नाम में ही प्रोजेक्टर लिखा है, तो इस ऑप्शन को तो हम पहले ही एलिमिनेट कर देंगे। हैंड हेल्ड प्रोजेक्टर, ठीक है, इसके भी नाम में ही प्रोजेक्टर लिखा है, तो इस ऑप्शन को भी हम क्या करेंगे, पहले ही एलिमिनेट कर देंगे, ठीक है। लास्ट ऑप्शन है फ्लैश कार्ड्स। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि जैसे कि पीपीटीज होती हैं, जो कि स्लाइड्स होती हैं, जनरली उन्हीं को हम क्या करते हैं, प्रोजेक्टर के थ्रू स्टूडेंट्स को स्टूडेंट्स के सामने प्रेजेंट करते हैं, तो स्लाइड्स भी जो है वो रॉन्ग आंसर है, ठीक है। सो इसी तरह से एलिमिनेशन मेथड यूज करके आप लोग करेक्ट आंसर ढूंढ सकते हो। सो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को पता होना चाहिए कि फ्लैश कार्ड्स क्या होते हैं, ठीक है। फ्लैश जो होते हैं ये एक ब्रीफ विजुअल मैसेजेस होते हैं जो कि एक पोस्टर बोर्ड पे यूज किए जाते हैं, ठीक है। एंड इसके थ्रू भी हम प्रेजेंटेशन दे सकते हैं, लेकिन क्या होता है कि प्रोजेक्टेड एड नहीं है। Next question is the following teaching aids can be used by a teacher in the classroom as a live interactive device, ठीक है। सो ये आईसीटी, आईसीटी जो यूनिट है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। सो लाइव क्लासरूम के लिए कौन-कौन सी चीजें यूज की जा सकती हैं एक टीचर के द्वारा? तो पहला है email, Skype, online chat, teleconferencing, Facebook and blog. तो यहाँ पे अगर हम लोग अगर टीचिंग की बात कर रहे हैं, ठीक है, टीचिंग की बात कर रहे हैं तो फेसबुक पहले ही डिलीट हो जाएगा, फेसबुक के थ्रू तो कोई टीचर नहीं पढ़ा सकते, ठीक है। ईमेल भी डिलीट हो जाएगा क्योंकि ईमेल भी जो है उसके थ्रू भी हम लाइव क्लासेस और ये सब चीज़ें नहीं कर सकते, इसके थ्रू हम सिर्फ मैसेजेस या फिर कोई इंफॉर्मेशन या फिर कोई फाइल को शेयर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास ब्लॉग। सो ब्लॉग जो होते हैं वो भी एक ऐसा साइट है जिसपे हम लोग लाइव इंटरेक्ट नहीं कर सकते, तो इसको भी हम एलिमिनेट कर देंगे। तो राइट आंसर होगा हमारे पास B, C and D. So option number 2 is the right answer. So next question we have is in which of the following subjects role playing can be mainly useful for teaching. So role play जो होते हैं वो कौन से टाइप में यूज किए जाते हैं, ठीक है। सो रोल प्ले का मतलब होता है कि किसी की भूमिका निभाना। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि अगर हम लोग झांसी की रानी का चैप्टर पढ़ा रहे हैं तो हम एक रोल प्ले करेंगे कि किसी स्टूडेंट को झांसी की रानी बना देंगे, ठीक है, एंड उनके साथ क्या क्या हुआ था, उनकी एग्जैक्ट स्टोरी क्या थी, उसको थोड़ा सा हम लोग जो है फटाफट से एक रोल प्ले के थ्रू स्टूडेंट्स को समझाएंगे। तो इससे क्या होगा, स्टूडेंट का इंटरेस्ट भी जागेगा हिस्ट्री एंड इस तरह की चीज़ों में, एंड इसके अलावा क्या होगा कि वो अच्छे से समझ पाएंगे एंड लाइफ टाइम के लिए ये चीज़ें याद रहती हैं, ठीक है। तो ऑप्शंस आर हिस्ट्री, हिस्ट्री में हम ये चीज़ें कर सकते हैं, मैं आपको हिस्ट्री का ही जनरली एग्जाम्पल दे रही हूँ, ठीक है। साइंस सब्जेक्ट्स, तो साइंस में जो है वो रोल प्लेज यूज नहीं किए जा सकते क्योंकि उसमें केमिकल्स और प्लांट्स इन सब चीज़ों की बातें होती है, तो थोड़े लेवल पे हम कर सकते हैं बट मेजरली नहीं कर सकते, ठीक है। मैथमेटिक्स नॉट पॉसिबल, लैंग्वेजेस में भी ये चीज़ें थोड़े लेवल पे यूज हो सकती हैं बट उससे ज़्यादा नहीं। तो रोल प्ले के लिए जो राइट आंसर है वो है हिस्ट्री।
The process of comparing a student's performance against his or her previous performance is known as what? So देखिए, टीचिंग लर्निंग के दौरान जब क्लासरूम में किसी एक पर्टिकुलर स्टूडेंट की परफॉर्मेंस को उनके ही पिछले परफॉर्मेंस के साथ कंपेयर किया जाता है तो वो कौन सा मूल्यांकन, वो कौन सा असेसमेंट कहलाता है। ओके, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इवैल्यूएशन सिस्टम के टाइप्स में से ये क्वेश्चन आया है। सो, देखिए स्टूडेंट्स, जैसे मान लीजिए किसी एक बच्चे के यूनिट टेस्ट वन में कितने मार्क्स आए हैं, यूनिट टेस्ट टू में, यूनिट टेस्ट थ्री में कितने मार्क्स आए हैं, उनको कंपेयर किया जाता है और ये चेक किया जाता है कि स्टूडेंट की प्रोग्रेस जो है वो सही हो रही है या फिर स्टूडेंट और पीछे की तरफ को जा रहे हैं। तो इस इवैल्यूएशन को कहा जाता है, ऑप्शंस हैं diagnostic evaluation. So diagnostic evaluation में तो हम ढूंढते हैं कि बच्चे को लर्निंग में क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो ये वाला तो बिल्कुल नहीं होगा। अगली है समेटिव। समेटिव इवैल्यूएशन वो होती है जिसमें ग्रेड्स, परसेंटेज या फाइनल रिजल्ट्स बच्चे को बताए जाते हैं, तो इस क्वेश्चन में ऐसी भी कोई बात नहीं की गई है। तीसरा ऑप्शन है इप्सेटिव असेसमेंट, तो ये है इसका सही answer, that is option number three. तो इसको नोट करना है, एग्जाम में इप्सेटिव एक टर्म नई आई है जिससे बार बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Swayam Prabha is an education learning platform initiated by DTH channels. So देखिए, स्वयं प्रभा हमें पता है कि डीटीएच चैनल सर्विसेज के थ्रू एजुकेशनल प्रोग्राम्स टीवी के जरिए बच्चों तक पहुंचाते हैं एंड इसमें टोटल 40 डीटीएच चैनल्स होते हैं, राइट। सो स्वयं प्रभा किनके द्वारा प्रारंभ किया गया था? सो ऑप्शंस है ministry of human resource and development, जिसको एमएचआरडी के नाम से जाना जाता है, अब इसका नाम बदल दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। दूसरा है UGC, university grant commission, consortium for educational communication या फिर all India council for technical education. So इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number one, that is ministry of human resource development, जिसको अभी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन एमओई का नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सो स्टूडेंट्स अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहा है और आप चाहते हो कि ऐसे ही क्विक एमसीक्यू सेशंस को हम examination तक कंटिन्यू करें तो आप मुझे जरूर कमेंट करके बता सकते हो। एंड ये क्वेश्चन सीरीज बहुत हेल्प करेगी आपका पूरा सिलेबस इजीली कवर करने में। So arrange the stages of Piaget's theory of cognitive development in ascending order. So देखिए, पियाजे ने कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी कि संज्ञानात्मक विकास के लिए, मेंटल डेवलपमेंट के लिए कुछ थियरीज बनाई थी जिसमें कि वो चार स्टेजेस पर काम करते हैं। ओके, ये चार स्टेजेस के नाम आपके सामने दिए हुए हैं, आपको इनको सिर्फ एक असेंडिंग ऑर्डर में, आरोही क्रम में अरेंज करना है।
सो, सबसे पहले जो छोटे बच्चे से शुरुआत पियाजे ने की थी, इनका कहना था कि जो सबसे छोटा जीरो से दो साल का बच्चा होता है वो जो भी चीजें सीखता है वो अपनी सेंसेस यानी कि अपनी इंद्रियों से सीखता है। आसपास के लोगों को सुनकर, उनको ध्यान देकर, उन सब चीजों से छोटा बच्चा सीखता है सेंसेस से। तो सेंसेस से आपने याद रखना है सेंसरी मोटर स्टेज। तो सेंसरी मोटर स्टेज होगा हमारा सबसे पहला option. Okay, so sensory motor stage, that is option number C. And यहाँ पर आप देख सकते हो सिर्फ एक ही ऐसा क्वेश्चन है, एक ही ऐसा ऑप्शन है जहां पर सी से हम शुरुआत कर रहे हैं। बाकी के भी देख लेते हैं। अगला है प्री ऑपरेशनल, जिसमें कि दो से पांच साल तक के बच्चे को इंक्लूड किया जाता है। ऑलरेडी ये वीडियोस हमने ऐप में पढ़ी हुई हैं, आप उसको जरूर देख सकते हो। लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं ऐड कर दूंगी। तीसरा तीसरा स्टेज आता है कंक्रीट ऑपरेशनल, जिसमें कि पांच से सात साल के बच्चे को कंसीडर किया जाता है। और लास्ट आता है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, जिसमें कि सात से बारह साल का बच्चा इंक्लूड किया जाता है। ओके, अब इसके कीवर्ड्स हैं, जैसे सेंसरी मोटर के कीवर्ड है सेंसेस, अपनी इंद्रियों से बच्चा सीखता है। कंक्रीट ऑपरेशनल में बच्चा इमेजिनरी जिंदगी में जीता है, यानी कि इमेजिनरी जिंदगी मतलब वो सब सुपर हीरोज ये सब चीजों को ना सच मानते हैं। तो ये कुछ कीवर्ड्स हैं जो आपको याद रखने हैं। एंड सही आंसर है option number two. Next question है, which of the following is a technique to provide right kind of support in right amount of right amount at right time to increase child's competency. Okay, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया है, पहले ये बताती हूँ कि ये टॉपिक कौन सा है। ये है आपके पास cognitive apprenticeship model. So models of teaching में सी ए एम मॉडल हमने पढ़ा था, उसके कुछ स्टेप्स यहाँ पर आपको दिए गए हैं, ठीक है। इसमें बोला है कि किसी एक पर्सन को, किसी एक स्टूडेंट को अगर हम गाइडेंस देते हैं, उनको हम किसी भी टॉपिक के लिए गाइड कर रहे हैं, उनको प्रॉपर सपोर्ट दे रहे हैं, लेकिन समय के साथ साथ, अब हमेशा तो एक बच्चे को हम किसी काम के लिए सपोर्ट नहीं देंगे, समय के साथ साथ वो सपोर्ट जैसे जैसे गम हमें करते रहना चाहिए, जैसे जैसे वो बच्चा सीखता जाता है। तो इस टर्म को, इस टेक्निक को क्या कहा जाता है? Options are scaffolding, assistance, accommodation या फिर स्कीमास। सो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? Option number one, that is scaffolding. So cognitive apprenticeship model में हमारे पास छह स्टेप्स होते हैं, जिसमें से थर्ड स्टेप होता है हमारा स्कैफोल्डिंग। अब यहाँ पर एक होमवर्क क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ, मुझे बताइए कि आपको मुझे कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप मॉडल के स्टेप्स आप लोग कमेंट करके बताइए। अगर आपको ये नहीं आते हैं, ठीक है, नहीं पता कि स्टेप्स क्या हैं, तो भी आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसके जो वीडियो है उसका लिंक आपके साथ फिर शेयर कर दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are the strategies of cognitive apprenticeship to develop higher order skills among learners. So यही वो मॉडल है जिसकी हम बात कर रहे थे। ओके, संज्ञानात्मक प्रशिक्षुता की रणनीति इसको कहा जाता है। ये मॉडल हमें बताता है कि जब भी आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाते हो तो वहां पर डायरेक्ट आपको काम नहीं दे दिया जाता, पहले वो ऑर्गेनाइजेशन आपको सिखाती है कि कैसे उनके सॉफ्टवेयर्स, कैसे उनके प्रोडक्ट्स को आपको यूज करना है। सो, इसमें कुछ स्ट्रेटेजीज हैं higher level, higher order skill development के लिए जो यूज की जाती है। ऑप्शंस हैं mentoring, collaboration, socialising. Second option भी आप देख सकते हो, इसमें बोला गया है, सो सेकेंड ऑप्शन में बोला गया है मॉडलिंग, कोचिंग एंड स्कैफोल्डिंग। तो ये वाला तो एक बिल्कुल सही ऑप्शन आप लोगों के सामने है, ठीक है। मॉडलिंग यानी कि पहले जो आपका ट्रेनर है वो आपको काम करके दिखाएंगे, आपने सिर्फ उनको देखना है। उसके बाद कोचिंग आता है, उसके बाद इसमें बोला जाता है कि जो अभी तक आपने देखा उसको एक बार खुद ट्राई करने की कोशिश कीजिए। और स्कैफोल्डिंग होता है कि धीरे धीरे जैसे जैसे हमें लगेगा कि एक दिन बाद, दो दिन बाद आप काम सीख रहे हो, हम अपनी गाइडेंस जो है, हम आपके साथ अपना नॉलेज, नॉलेज तो शेयर करते रहेंगे, हम अपना जो सपोर्ट है वो धीरे धीरे कम करते रहेंगे। ये होता है स्कैफोल्डिंग में। सो ऑप्शन बी तो सही है। एंड uh, दूसरा ऑप्शन आ जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, that is articulation, reflection and exploration. So last question में जो सिक्स स्टेप्स मैंने बोले थे ये वही सिक्स हैं, वन टू थ्री, शुरू के तीन ये है, फिर फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स ये है। आर्टिकुलेशन आपको बोलता है कि जो भी आप कर रहे हो उसको बोल बोल के करो ताकि सामने जिन्होंने आपको ट्रेनिंग दी है वो उस चीज को सुने। रिफ्लेक्शन होता है कि जो काम आपने किया उसका सेल्फ इवैल्यूएशन आपको करना है। एंड एक्सप्लोरेशन होता है कि जो भी चीजें आपने सीखी अब उनसे थोड़ा आगे बढ़कर आप खुद कुछ नई चीज डेवलप करने की कोशिश कीजिए। क्लियर है? मैं उम्मीद करती हूँ स्टूडेंट्स आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहे हैं। Next question is, which of the following statements best describe brainstorming method of teaching? So brainstorming, बुद्धिशीलता, ये क्या होती है? ब्रेनस्टॉर्मिंग मेथड हमें बोलती है जिसमें कि बहुत सारे आइडियाज को जनरेट किया जाता है, प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया जाता है। ब्रेनस्टॉर्मिंग में स्टूडेंट्स के ग्रुप होते हैं, उनको एक टॉपिक दिया जाता है और जो भी उनको उस चीज का नॉलेज है या नहीं है वो उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो हर एक स्टूडेंट जिनको नॉलेज नहीं होता वो भी इसमें बहुत कुछ सीखते हैं और बहुत से आइडियाज को भी जनरेट करते हैं। सो, सही आंसर है one. Which of the following are the main characteristic of learner learner centred approach? So learner centred approach यानी कि जिसमें कि स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग पढ़ाया जाता है। ओके, स्टूडेंट्स जैसा पढ़ना चाहते हैं इजी वे में उनको पढ़ाया जाता है। सो, ये क्या होता है? रिजिड करिकुलम, टफ करिकुलम नहीं होता है। Then we have centred on cooperative determination of subject matter, यानी कि इसमें बोला गया है कि जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके साथ बच्चों को बहुत सिंपलेस्ट फॉर्म में पढ़ाया जाता है, तो ये सही होगा। It is mainly centred on teachers need, teachers need है तो ये टीचर सेंटर्ड होगा, लर्नर सेंटर्ड नहीं होगा। It lays emphasize on variability of exposure, ठीक है, यानी कि इसमें कुछ नया बच्चों को सिखाया जाता है, अलग-अलग तरीके से बच्चों को पढ़ाकर यहाँ पर नई चीजें सिखाई जाती है। तो सही आंसर है option number B and D, that is option number three.
The channels of Swayam Prabha are uplinked from BISAG. So BISAG कहाँ पर है ये पूछा गया है, ठीक है। जितने भी चैनल्स हैं स्वयं प्रभा में वो बाईसैग ने ही हैंडल किए हुए हैं, यही इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है और इनका ऑफिस है गांधीनगर गुजरात में। Next question is which assessment will be given to learners during the course of instruction rather than after it is completed. So ये क्वेश्चन का आंसर देखिए मैं आपको नहीं बताऊंगी, जो बच्चे रेगुलर मेरे पास पढ़ रहे हैं उनको इसका आंसर जरूर आता होगा, है ना। तो मुझे बताइए कि कक्षा के दौरान जो इवैल्यूएशन, जो मूल्यांकन होता है वो कौन सा मूल्यांकन होता है? तो इसका सही आंसर कमेंट करके बताइए, नहीं आता है तो भी कमेंट कर दीजिए ताकि मैं उस वीडियो का लिंक आपको दे दूं। Next is which of the following statements best describe summative evaluation in evaluation procedure. So summative evaluation होता है at the end of the session, जैसे कि आपके फाइनल एग्जाम्स होते हैं जहां पर आपको ग्रेड्स दिए जाते हैं। ओके, सो जहां पर भी स्टूडेंट्स ये टर्म नजर आएगी grades, that means we are talking about summative evaluation. Next question is learner centred approach is centred on teachers need. ये सेम क्वेश्चन देखो मैंने क्यों ऐड किया है, क्योंकि मैं आपको बताना चाहती थी कि PYQs में वही चीजें, वही स्टेटमेंट्स अलग-अलग तरीके से पूछी जाती है। अभी हमने पढ़ा कि लर्नर सेंटर्ड है तो वो टीचर की नीड पर क्यों फोकस करेगा, तो इसलिए ये वाली स्टेटमेंट तो गलत हो गई। Learner centred approach is centred on cooperative determination of subject matter. Okay, तो ये बिल्कुल सही है, सेम क्वेश्चन आया है, इसलिए सही आंसर है option number 4। A learner combines his or her previous schemas or modifies them as per new experiences. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो जो हमने अभी कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप मॉडल पढ़ा था उसी में से ये टर्म उठाई गई है। तो देखिए इसमें बोला है कि एक पर्सन के पास अगर कोई पुराना नॉलेज है, मान लीजिए एक छोटे बच्चे को पता है कि जिसके पास 4 लेग्स होती हैं, 1 टेल होती है, वो क्या होता है, वो डॉग होता है। दूसरी बार बच्चे ने आकर, बच्चे के सामने कैट आ गई, बच्चे ने उसको भी डॉग बोल दिया। लेकिन फिर हमने उस बच्चे को बताया कि डिफरेंस क्या होता है कैट और डॉग में, ठीक है, वो कैसे उनकी आवाज होती है, क्या डिफरेंस होते हैं, ये हमने बच्चे को बताया। तो यही चीज होती है जो इस क्वेश्चन में पूछी गई है कि लर्नर ने कंबाइन किया अपना प्रीवियस नॉलेज और अपने नए एक्सपीरियंस को भी ऐड किया और उस चीज को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया। तो इस चीज को हम क्या बोलते हैं, स्कीमा को हम क्या बोलते हैं, अकोमोडेशन, असिमिलेशन, अडेप्टेशन या फिर इक्विलिब्रेशन। सो सही आंसर है option number 1, that is accommodation.
ओके, पुराने नॉलेज में पुराने नॉलेज को तो रखा ही, साथ ही नया नॉलेज भी हमने दिया और डिफरेंस भी बताया कि दोनों में क्या फर्क था। That is called accommodation. Assimilation का मतलब होता है आत्मसात्करण। असिमिलेशन यहाँ तक था जब उस बच्चे ने फोर लेग्स वन टेल को देख करके कैट को डॉग बोल दिया। अभी उनको नया नॉलेज नहीं दिया, हमने डिफरेंस नहीं बताया, अभी सिर्फ बच्चे ने पुराने नॉलेज को यूज किया किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को देखने के बाद। ओके, कंफ्यूजन है इस क्वेश्चन में तो इस पे भी सेपरेट वीडियो ऑलरेडी है, उसको भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following curriculum development models come under technical scientific model. So TSC technical scientific model से बहुत क्वेश्चंस आते हैं, तो इसका सही आंसर है टाबाज मॉडल। एग्जाम में इसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया था लास्ट टाइम कि टाबाज मॉडल आपका टेक्निकल साइंटिफिक मॉडल होता है या फिर नहीं होता है, तो आपका सही आंसर आपको पता होना चाहिए। Next question is which of the following are the requirements of a good teaching? Good teaching की क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं? Responsive human environment to foster exploration. क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है कि जो बच्चे एक्सप्लोर करते हैं चीजों को, कुछ नई चीजों को सीखते हैं, वैसा एक एनवायरनमेंट बच्चों को बनाकर देना, तो ये बिल्कुल सही है। अगर हम ऐसा करते हैं तो हम एक गुड, गुड टीचर बन सकते हैं। अगला है appropriate responsiveness to the children and the group. Appropriate responsiveness का मतलब है कि बच्चों को सिखाना कि कक्षा में, ग्रुप में आप कैसे एक्टिवली पार्टिसिपेट कर सकते हो। नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट मैटर बिल्कुल सही है। मेंटेनिंग इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, आपस में स्टूडेंट्स का, स्टूडेंट्स का टीचर्स के साथ कैसा रिलेशन होना चाहिए। Strict adherence of a rigid teaching plan. Tough teaching plans अगर लेकर आएंगे तो हमारी टीचिंग कभी भी अच्छी नहीं होगी, तो इसलिए सही आंसर है option number B, that is A B C and D. Next question, which of the following is a major advantage of online learning over offline learning? So online learning over offline learning का क्या मतलब है कि ऑनलाइन लर्निंग के क्या-क्या फायदे हैं अगर हम उसको ऑफलाइन लर्निंग के साथ कंपेयर करते हैं। तो लिमिटेड एक्सेस, कि कम समय तक, जब तक कक्षा में टीचर है तब तक ही पढ़ेंगे, ऐसा तो नहीं होता है। फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब है जैसे अभी देखिए ये सेशन में मान लीजिए नाइन पी एम पे अपलोड कर रही हूँ, ठीक है, आप लोग कोई इमीडिएटली देख लोगे, कई लोग दो तीन दिन बाद देखोगे, कई शायद हो सकता है बहुत महीनों बाद भी देख रहे हो। तो ऑनलाइन हमें ये फ्लेक्सिबिलिटी का एक एडवांटेज देता है। कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं होती, अभी बहुत बच्चे हैं जो यूट्यूब पर फ्री वीडियोस ही देख रहे हैं, ठीक है, तो कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं होती, इंटर एक्टिविटीज भी इसमें नहीं होती, तो फ्लेक्सिबिलिटी होगा सही answer. Next question is which of the following are the benefits of collaborative learning environment? Collaborative learning environment हमें बताता है, हर एक बच्चे को बताता है कि अगर कंबाइन होकर आपको टास्क कैसे कंप्लीट करना है, एक साथ मिलकर बच्चों को कैसे किसी टास्क को पूरा करना है। ओके, सो ऑप्शंस हैं इम्प्रूव्ड कम्युनिकेशन स्किल्स, एक साथ बैठकर जब बच्चों को मान लो कोई टास्क दे दिया, कोई प्रोजेक्ट दे दिया हमने करने के लिए, तो ऐसे बच्चों की कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़ती है, वो आपस में बातचीत करना सीखते हैं, अपने मन की बातों को प्रेजेंट करना सीखते हैं। तो ए तो बिल्कुल सही ऑप्शन है। ओके, दूसरा ऑप्शन है decreased understanding of different perspectives. Decreased understanding of, नहीं, इसमें अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है, घटती नहीं है, इसलिए ये वाला ऑप्शन गलत है। इंक्रीज्ड मोटिवेशन, मोटिवेटेड होते हैं बच्चे, उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है बोलने की, फीडबैक देने की, ठीक है। एनहांस्ड प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज, यहाँ पर बच्चा सीखता है कि अगर किसी प्रॉब्लम में हम फंस जाते हैं तो कैसे बाहर निकलना है। सो सिर्फ ऑप्शन नंबर बी गलत है, बाकी सब सही है। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये है आपका सही answer. Okay, next is Which of the following is a game-based platform used in educational institutions to create quiz, conversations and survey? अब कक्षा में अगर आपको पढ़ाना है हमें और मान लो हम क्लास को थोड़ा इंटरेक्टिव बनाना चाहते हो, जिसके लिए हमने थोड़ा एक क्विज स्टार्ट कर दिया। अब क्विज के लिए हमारे पास कुछ सॉफ्टवेयर तो होना चाहिए ना, कुछ प्लेटफॉर्म तो होना चाहिए जिसपे हम क्विज बनाएंगे। तो वो कौन सा एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है? ऑप्शंस हैं आपके पास क्लास क्राफ्ट, पेडलेट, गूगल क्लासरूम या फिर कहूत। तो सही आंसर है option number 4, that is Kahoot. अब ये देखिए पेडलेट एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसका आंसर भी मुझे बताइए कमेंट करके कि पेडलेट क्या होता है। जैसे कहूत होता है ना, आपका क्विज वगैरह देता है आपको, एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाता है जिसमें बच्चे गेम्स के साथ साथ सीख सकते हैं कुछ भी, और एक टीचर भी कहूत में जाकर खुद के अपने एंड पर क्विजेस बना सकते हैं। वैसे पेडलेट किस लिए बनाया गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Which of the following are game based learning platform? So खेल खेल में बच्चों को सिखाना अगर चाहते हैं तो कौन कौन सी चीजें उसमें हैं? तो देखो सबसे पहले कहूत तो हो गई, अभी हमने देखा, तो इसमें भी ए ऑप्शन नहीं है, इसमें भी ए ऑप्शन नहीं है, अच्छा इसमें ए यहाँ पर है, ठीक है, इसमें ए ऑप्शन नहीं है, इसको हमने पहले ही डिलीट कर देना है। Then we have B option जिसका नाम है सॉक्रेटिव, ये भी आप लोगों को गेम्स के थ्रू ही बच्चों को सिखाने के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म देता है। क्विज, क्विज नाम का भी एक एप्लीकेशन है जो कि टीचर्स को हेल्प करता है कि वो अपने जो भी क्वेश्चंस बच्चों से पूछना चाहते हैं वो कैसे इंटरेक्टिव वे में गेम्स के जरिए बच्चों से पूछें। ईपीजी पाठशाला नहीं आएगा, एडमोडो भी नहीं आएगा। ओके, तो सही आंसर है ए बी एंड सी। ये देखिए पेडलेट का क्वेश्चन मैंने पूछा था अभी, ये PYQ है आपके सामने। Padlet is a game based platform used in educational institutions to create quiz, conversations and surveys. तो ये तो पेडलेट की डेफिनेशन नहीं है, है ना, नहीं है ना, ये किसकी है, कहूत की डेफिनेशन है, अभी हमने पढ़ा। तो देखो स्टूडेंट्स, अब तो मुझे पूरा पता है कि आप लोग अब तक तो समझ ही गए होंगे कि कैसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। अगर आपने वो कहूत वाला अच्छे से पढ़ा होता तो ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल गलत नहीं हो सकता था, है ना।
तो इसीलिए PYQs प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी होता है। स्टेटमेंट 2 बोलती है Seesaw is an app based platform that allows student to work together on texts, PDFs, drawings and videos etcetera. तो सीसॉ एक ऐसा ही प्लेटफॉर्म होता है जो कि बच्चों को बोलता है कि आपको PDF शेयर करनी है, ड्राइंग्स शेयर करनी है, वीडियोस के जरिए कुछ सीखना है, तो वो सब बच्चे कर सकते हैं। तो first option is incorrect and second is absolutely correct. तो सही आंसर है option number 4। Which tools will be used to prepare schedules and class timetables? So class timetables अगर बच्चों के लिए बनाना है एज अ टीचर आपको, तो कौन से सॉफ्टवेयर्स को आप यूज कर सकते हो, कौन से प्लेटफॉर्म्स आपको मिलते हैं? ऑप्शंस है माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। सो माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक भी आपको ये हेल्प करता है। ट्रेलो, ट्रेलो भी एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि क्लास में टाइम टेबल बनाने में आपको मदद करता है। एंड गूगल कैलेंडर्स, टैली तो नहीं है, टैली तो अकाउंट्स मेंटेन करने के लिए एक सॉफ्टवेयर है, राइट। तो सही आंसर होगा option number A, B and C only. Who among the following is the national coordinator for engineering courses to be launched on Swayam platform? तो देखिए स्टूडेंट, स्वयं प्लेटफॉर्म में जितने भी कोर्सेज होते हैं उन सभी कोर्सेज को हैंडल करने के लिए 9 नेशनल कोऑर्डिनेटर्स बनाए गए हैं। तो इस क्वेश्चन में पूछा है कि इंजीनियरिंग कोर्सेज को कौन सा कोऑर्डिनेटर हैंडल करता है। अब देखिए यहाँ पर कोऑर्डिनेटर का मतलब होता है कि हर एक कोर्स के लिए एक अलग फील्ड बनाई हुई है। जैसे इंजीनियरिंग के लिए कोई और डिपार्टमेंट है, कोई और कोऑर्डिनेटर है, स्कूल एजुकेशन के लिए कोई अलग कोऑर्डिनेटर है, राइट। एंड कोऑर्डिनेटर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर होती है कि वो जितने भी कोर्सेज हैं उनको प्रिपेयर भी करें, उनको मैनेज भी करें और टाइम टू टाइम उसको अपडेट भी करते रहें। सो इंजीनियरिंग की बात की गई है, ऑप्शंस है AICTE, NCERT, NPTEL या फिर यूजीसी। तो देखिए स्टूडेंट्स, NCERT तो नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये है आपका स्कूल एजुकेशन से रिलेटेड। ओके, AICTE, TE का मतलब होता है यहाँ पर technical education, all India council for technical education. तो ये जितने भी आपके टेक्निकल कोर्सेज हैं उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। यूजीसी रिस्पॉन्सिबल होता है post graduation and non technical courses के लिए। तो सही आंसर है यहाँ पर नेपटेल, दैट इज NPTEL। ये है आपका रिस्पॉन्सिबल इंजीनियरिंग के कोर्सेज को हैंडल करने के लिए इन स्वयं प्लेटफॉर्म। सभी कोऑर्डिनेटर्स की डिटेल्स आप देख सकते हो, ये फुल फॉर्म्स भी पढ़ लीजिए एंड यहाँ पर ये भी लिखा हुआ है कि किस तरीके के कोर्सेज को ये हैंडल करते हैं। सो नेपटेल की फुल फॉर्म है national programme on technology enhanced learning and ये स्पेशली इंजीनियरिंग कोर्सेज के लिए बनाया गया है।
Which of the following is included in the teaching of understanding level? So understanding level से रिलेटेड टर्म्स हमें ढूंढनी है। एप्लीकेशन यानी कि जो नॉलेज हमारे पास है उस नॉलेज को अप्लाई करना। कंपैरिजन, एक किसी टॉपिक के बारे में हमें पता है उसको अपने किसी नए टॉपिक या अपने पुराने नॉलेज के साथ कंपेयर करना। एब्स्ट्रैक्शन जिसको अमूर्तन कहा जाता है, और एक्सप्लोरेशन यानी कि एक्सप्लोर करना, जिस चीज़ के बारे में हमें कुछ नहीं पता होता उसके बारे में थोड़ा सा भी जब हम नॉलेज लेने लगते हैं तो उसको एक्सप्लोरेशन बोलते हैं। सो अंडरस्टैंडिंग लेवल में हम एक्सप्लोर करते हैं चीज़ों को जिसके बारे में हमें कुछ भी पता नहीं होता या थोड़ा सा नॉलेज होता है। अब ये जो बाकी के तीन टर्म्स हैं अपकमिंग एग्जाम में इनमें से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, टर्म्स रिकॉल, रिकॉग्निशन यानी कि पहचानना, और रिटेंशन यानी कि प्रतिधारणा। रिटेंशन का मतलब होता है किसी चीज को रिटेन करना, अपने दिमाग में फिक्स कर लेना सुनने के बाद या पढ़ने के बाद। ये चीजें आती हैं मेमोरी लेवल में। रिफ्लेक्टिव लेवल में आता है हमारे पास कंपैरिजन, ठीक है। रिफ्लेक्टिव लेवल हमें बताता है कि अगर आपके पास चीजें हैं, दो जगह से आपने कुछ नॉलेज लिया या दो चीजों के बारे में आपको ज्ञान है, तो आप उनके बीच में तुलना कैसे करोगे कि कौन सी सही है कौन सी गलत है। एप्लीकेशन, जो नॉलेज है उसको रियल लाइफ में कहाँ अप्लाई करना है, और एब्स्ट्रैक्शन यानी कि अमूर्तन। तो ये शुरू के तीन ऑप्शंस जो हैं ये आपके रिफ्लेक्टिव लेवल से जुड़े हुए हैं, जो कि अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Next is which of the following model is used for the development of e-content for MOOC on Swayam. So देखिए स्वयं के अंदर हमें पता है कि चार क्वाड्रेंट्स होते हैं। ये चार क्वाड्रेंट्स में एक क्वाड्रेंट ऐसा है जो हमें ई कंटेंट प्रोवाइड करवाता है, यानी कि अपनी पढ़ाई के लिए PDF या फिर स्टडी मटेरियल्स प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर सही आंसर होगा option number one, that is four quadrants. देखिए बाकी के तीन क्वाड्रेंट्स क्या हैं। Video lectures, specially prepared reading material जिसको कि हमने ई कंटेंट अभी बोला, ओके, सेल्फ असेसमेंट जिससे कि आपके टेस्ट वगैरह होते हैं, क्विजेस होते हैं, ऑनलाइन डिस्कशन की आपको कोई भी डाउट है तो आप यहाँ पर डिस्कस कर सकते हो, आपको उसके सॉल्यूशन जरूर मिलता है। Next is which of the following is incorrect regarding CBCS. तो चलिए पहले तो वीडियो को पॉज करके आप मुझे फुल फॉर्म बता दीजिए कि CBCS टीचिंग में क्या होता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। तो CBCS is a framework to provide choices for electives and optional to students. ये बच्चों को अपनी पसंद के सब्जेक्ट्स सेलेक्ट करने में मदद करता है, बिल्कुल करता है, बट यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट बोला है तो ये तो CBCS के रिगार्ड में सही है, तो इसको हम गलत कर देंगे, ठीक है। CBCS can be implemented only through online programs. ये बोल रहे हैं कि CBCS को सिर्फ ऑनलाइन प्रोग्राम्स के जरिए आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, लागू कर सकते हैं। ये इसके लिए गलत स्टेटमेंट है, ओके।
ये इसके लिए गलत स्टेटमेंट है, हमें इनकरेक्ट ही ढूंढना था, तो यहाँ पर देख सकते हो आप। सो, सही आंसर आ गया option number B. Next question is which among these is a dimensional teaching aid. So dimensional teaching aid वो कौन सा टीचिंग एड ऐसा है जो कि किसी डायमेंशन यानी कि किसी आयामी के ऊपर काम करता है। ब्लैक बोर्ड नहीं है, डिस्प्ले बोर्ड भी नहीं है, पिक्चर्स भी डायमेंशनल टीचिंग एड्स नहीं है, तो सही आंसर है मॉडल्स। एंड मॉडल्स की जब भी हम बात करते हैं तो मॉडल बेसिकली थ्री डायमेंशनल रिप्रेजेंटेशन है किसी भी रियल चीज का, एब्स्ट्रैक्ट थिंग्स का और रियल थिंग्स का डायमेंशनल रिप्रेजेंटेशन है एंड ये थ्री डायमेंशन पर काम करता है। Okay, A teacher designing a lesson on cultural diversity for a college class in anthropological, anthropological plans to what? So यहाँ पर देखो एक एग्जाम्पल, एक रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ क्वेश्चन, अ, जो है फ्रेम किया गया है। इसमें बोला है कि एक टीचर एक लेसन बना रहे हैं किस पे, सांस्कृतिक विविधताओं के ऊपर। ओके, हर एक संस्कृति में जो विविधता होती है उसके ऊपर एक लेसन प्लान कर रहे हैं, स्पेशली फॉर कॉलेज के बच्चे। तो यहाँ पर क्या चीज, कौन सी स्टेटमेंट इसको सही डिफाइन कर रही है? Lecture on major cultural group and around the world and their traditions, no. Analyse artefacts and symbols from different cultures, अलग-अलग कल्चर्स के आर्टिफैक्ट्स और उनके सिंबल्स को हमें क्या करना है, समझना है और अपने मीनिंग में या उनको उनके मीनिंग में हमें एक्सप्लेन करना है, उनके मीनिंग को हमें एक्सप्लेन करना है। नहीं, ये भी नहीं होता। नेक्स्ट है organise a simulation where students experience aspects of a specific culture, no. Last option है facilitate a debate on the impact of globalization on cultural identities. तो ये होगा आपका सही आंसर कि अगर हमें बच्चों को सांस्कृतिक विविधता के बारे में बताना है तो उनकी सांस्कृतिक पहचान, तो उनकी सांस्कृतिक पहचान पर वैश्वीकरण के प्रभाव यानी कि ग्लोबलाइजेशन का क्या प्रभाव पड़ा है, उस वो एक टॉपिक देकर बच्चों को बोलेंगे डिस्कस करो, तो ऐसे करके वो चीजों को ज्यादा सीख पाएँगे। ओके, सो स्टूडेंट्स, मैंने आपको होमवर्क दिया था सीबीसीएस की फुल फॉर्म बताने के लिए। तो सीबीसीएस होता है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। ये बच्चों को अलाउ करता है to choose which of the following: interdisciplinary, intradisciplinary, skill oriented papers यानी कि जिससे आपकी स्किल डेवलप होती है, open book examination no, cataloguing services no. तो सही आंसर है option number 1, 2 and 3। Choice based credit system students को ये परमिशन देता है कि वो इंटरडिसिप्लिनरी, इंटरडिसिप्लिनरी और इंट्राडिसिप्लिनरी, मतलब देखिए मान लीजिए आप नॉन मेडिकल रखते हो तो नॉन मेडिकल में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इंग्लिश और आईपी आपके सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, ये 5 सब्जेक्ट्स हैं।
लेकिन सीबीसीएस हमें अलाउ करता है कि आप इनमें से फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ तो आपको नॉन मेडिकल में पढ़ना ही पड़ेगा। इसके अलावा आप एक्स्ट्रा सब्जेक्ट जैसे कि हिस्ट्री भी पढ़ सकते हो, आपका मन है आप इकोनॉमिक्स भी पढ़ सकते हो। तो ये होता है इंटरडिसिप्लिनरी और इंट्राडिसिप्लिनरी जो कि हमें सीबीसीएस अलाउ करता है। ओके, सीबीसीएस को यूजीसी ने लॉन्च किया है। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के बारे में आपने पढ़ा है, उसको सीबीसी को यूजीसी ने ही लॉन्च किया है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन दे रही हूँ और कि बताइए सीबीसीएस को यूजीसी ने कौन से ईयर में, कौन से ईयर में लॉन्च किया था, कौन से ईयर में इंट्रोड्यूस किया था। Next is match the following का क्वेश्चन है, लेवल्स ऑफ टीचिंग और उसके examples. Memory, understanding, reflective. Okay, so यहाँ पर देखिए encourages critical thinking based on cognitive interchange. So critical thinking यानी कि बच्चों को गहन विचार करने के बारे में जब सिखाया जाता है तो वो कौन सा लेवल होता है, वो होता है आपके पास रिफ्लेक्टिव लेवल। तो हम सी को फर्स्ट से मैच करते हैं, तो सी को फर्स्ट से मैच करोगे तो आपको ऑटोमेटिकली आंसर मिल जाएगा, ठीक है। मेमोरी लेवल बोलता है एनहांसेस सॉरी फैसिलिटेट्स रिकॉलिंग। ये देखिए अभी हमने फर्स्ट क्वेश्चन में रिकॉलिंग और रिकॉग्नाइज टर्म पढ़ी थी। ओके, अंडरस्टैंडिंग लेवल होता है enhance scope of seeing of relationship and meanings. दो या दो से ज्यादा चीजों के बीच में रिलेशनशिप, उनके बीच में मीनिंग अगर समझना है तो वो रिफ्लेक्टिव लेवल की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन। मैं उम्मीद करती हूँ स्टूडेंट्स आपको ये सारे क्वेश्चंस पसंद आ रहे हैं। एंड अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं या सेपरेट किसी वीडियो पर, सेपरेट किसी टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हो, किसी यूनिट पर वीडियो चाहते हो, तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं teaching aptitude के बाद वो यूनिट भी स्टार्ट कर दूंगी। What should be the aim, main objective of teaching? Teaching क्यों होती है? मैं आपको पढ़ा रही हूँ, क्या उद्देश्य है? क्या सिर्फ आपको examination के लिए पास करना मेरा उद्देश्य है? नहीं। टू डिक्टेट गुड नोट्स, आपको क्या सिर्फ अच्छे नोट्स देना? No. Provide required information related to subject, आपके सब्जेक्ट्स के लिए जितनी इंफॉर्मेशन आपको जरूरी है सिर्फ वही देना? नहीं। To develop thinking power of students, आप लोगों की थिंकिंग पावर, मेंटल एबिलिटीज को बढ़ाना एक टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अब देखिए जैसे हम आपको पढ़ा रहे हैं तो हमने आपको मेमोरी लेवल, रिफ्लेक्टिव लेवल और टीचिंग लेवल का एग्जाम्पल लेते हैं। ये तीन लेवल्स बहुत अच्छे से पहले पढ़ा दिए, हमने आपको इनके टर्म्स भी बता दिए। अब एग्जाम में एज इट इज क्वेश्चन नहीं आते, हमने आपकी थिंकिंग पावर बढ़ाई कि आप ये ये कीवर्ड याद रख लो, ये ये डेफिनेशन याद रख लो, तो आंसर्स इजीली आप मैच कर लोगे। तो ये बहुत जरूरी होता है थिंकिंग पावर बच्चे की बढ़ाना।
Which of the following sequences accurately represent Morrison stages of teaching? So Morrison ने टीचिंग के कुछ स्टेजेस बताए थे जो कुछ इस तरीके से हैं। वो बोलते हैं कि पहले हम एक्सप्लोर करते हैं, फिर प्रेजेंट करते हैं, रेसिटेट करते हैं यानी कि सस्वर पाठ करते हैं, उसका बोल बोल के उसको याद करते हैं या प्रेजेंट करते हैं, assimilation and organisation. Assimilation and accommodation मैंने आपको बताया था कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप मॉडल के अंदर भी ये आता है, ठीक है। Reflective teaching is a, reflective teaching क्या है? Cyclic process of thinking about learning, हमने क्या सीखा उसके बारे में सोचना। Linear process of thinking about teaching, एक ऐसा प्रोसेस जिसमें हम टीचिंग के बारे में बहुत डीप में जा करके सोच सकते हैं या सोचते हैं। Cyclic process of thinking about teaching, देखिए एक चीज तो यहाँ पर क्लियर हो, हो कर देती हूँ आपकी कि रिफ्लेक्टिव टीचिंग, चिंतनशील शिक्षण जो है वो एक चक्रीय प्रक्रिया होती है, साइक्लिक प्रोसेस होता है, ठीक है, जिसमें कि हम टीचिंग के बारे में सोचते हैं। Okay, the main the memory for general knowledge and facts about the world as well as memory for the rules of logic that are used to deduce others fact is known as. अब देखिए आप जनरल नॉलेज पढ़ रहे हो, कोई फैक्ट पढ़ रहे हो देश विदेश के बारे में, वो आपकी मेमोरी में स्टोर हो जाता है, ठीक है, या फिर कोई ऐसी मेमोरी जहां पर आपके रूल्स, लॉजिक, ये सब चीजें स्टोर होती हैं, उस मेमोरी को क्या कहते हैं? टेम्परेरी तो नहीं होती हैं, है ना, सिमेंटिक, आइकॉनिक या जनरल। तो ये होती है आपकी सिमेंटिक यानी कि शब्दार्थ स्मृति। अब देखो जीके वगैरह आप पढ़ते हो, वन टर्म में उसके आंसर्स होते हैं तो वो शब्द अर्थ होते हैं, राइट। तो शब्दार्थ स्मृति सिमेंटिक मेमोरीज को कहा जाता है। The organized bodies of information stored in memory that bias the ways new information is interpreted, stored and recalled is known as. Okay, so बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है स्कीमा। सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर बोला है स्मृति में यानी कि हमारी मेमोरी में संग्रहित जानकारी, जो भी इंफॉर्मेशन हमने इकट्ठी की है आज तक, उसका संगठित निकाय, ठीक है, उसका जो संगठित एक साथ जो उसका हम संगठित निकाय करते हैं, जो नई जानकारी की व्याख्या, नई इंफॉर्मेशन हम उससे रिलेटेड जो भी ले रहे हैं उन सबको व्याख्या, उनको इंटरप्रेट करता है, उनको स्टोर करता है और उनको रिकॉल करता है, याद करने के तरीके को पूर्वाग्रहित करता है, ठीक है, याद करने के तरीके को क्या करता है, ऑर्गेनाइज तरीके से हमारे को बताता है, पूर्वाग्रहित करता है, उसको हम क्या कहते हैं, स्कीमा कहते हैं। एक पर्टिकुलर फॉर्मेटिंग में जो चीजें होती हैं उसको स्कीमा कहते हैं। Okay, The communication process is active and interactive. देखिए कम्युनिकेशन हम कर रहे हैं क्लासरूम में, जहाँ पर एक्टिव भी हैं हम और इंटरएक्टिव भी हैं। एक्टिव का मतलब होता है कि सामने वाला कुछ बोल रहे हैं तो हम उनको अच्छे से सुन भी रहे हैं और रिस्पॉन्स भी दे रहे हैं। At a very high level in which of the following levels of teaching, तो वो कौन से टीचिंग के लेवल में होता है, तो वो होता है रिफ्लेक्टिव लेवल में। ठीक है, यानी कि हम सुन भी रहे हैं, सामने वाला जो बोल रहा है उसमें रिस्पॉन्स भी दे रहे हैं, तो response term is related to reflective level. Which of the following is true about understanding level of teaching? Understanding level समझने की चीजें होती हैं, तो इसका सही आंसर है teaching is comprehend, teaching to comprehend the concept. अवधारणाओं को समझना या समझाना यहाँ पर सीखा जाता है। अब जैसे मेमोरी लेवल में आपको एबीसीडी सिखाया जाता है, एबीसीडी का एक्चुअल मीनिंग, उसकी एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन आपको सिखाती है understanding level. Okay, which of the following describe understanding level of teaching? Systematic, step by step presentation of to promote retention of facts and facts presented. Okay, so इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है, देखिए कि सिस्टमैटिक तरीके से आप क्या कर रहे हो, आप रिटेंशन, रिटेंशन टर्म मैंने क्या बताई, रिटेंशन और फैक्ट्स को रिकॉल करना होता है आपका मेमोरी लेवल, तो ये तो अंडरस्टैंडिंग लेवल का नहीं है। Giving a large number of positive and negative examples to explain concepts, ये PYQs में से स्टेटमेंट आई है एज इट इज कि किसी भी कॉन्सेप्ट को लेकर के या किसी भी कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने के लिए आप उसके पॉजिटिव और नेगेटिव एग्जाम्पल्स देकर उसको समझा रहे हो, तो ये बिल्कुल सही है। Insisting on effective storage of information, जबरदस्ती स्टोर करनी है बस इंफॉर्मेशन, ये मेमोरी लेवल में होता है। Helping to promote seeing the relationship among facts, देखिए लास्ट क्वेश्चन में भी हमने पढ़ा फैक्ट्स के बीच में रिलेशनशिप हमें रिफ्लेक्टिव सॉरी अंडरस्टैंडिंग लेवल बताता है। ये हमें बताता है कि ए फॉर एप्पल है, बी फॉर बॉल है, तो इनके बीच में क्या रिलेशन है। एप्पल खाने के काम आता है, बॉल खेलने के काम आती है, तो फैक्ट्स के बारे में भी समझाता है और उनमें अगर कुछ सिमिलैरिटीज या डिफरेंसेस हैं या रिलेशन है वो भी बताता है। तो बी एंड डी हमारे पास सही आंसर हो गए। ठीक है। MOOCit is one of the projects serving currently for providing online education. It is offered by, so MOOCit जो प्लेटफॉर्म है ये ऑफर किया गया है IIT Kanpur, Bombay, IISc, IIT Madras. So इसका सही आंसर है IIT Kanpur. Okay, so again देखिए CBCS का क्वेश्चन लेकर आई हूँ। In CBCS ability enhancement courses are of two kinds. इसमें बोला जा रहा है कि क्षमता वृद्धि के जो पाठ्यक्रम होते हैं CBCS के अंदर, ये दो प्रकार के होते हैं। पहला है ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको सही दो ढूँढने हैं। एबिलिटी एनहांस्ड कंपल्सरी कोर्सेज, ये बोलता है कि एबिलिटीज को किसी पर्सन की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए कंपल्सरी कोर्सेज इसके अंदर है, बिल्कुल सही है। ओके, तो पहला स्टेटमेंट तो सही है। Skill enhancement compulsory courses, skills को एनहांस करने के लिए भी कंपल्सरी कोर्सेज हैं। एबिलिटी एनहांसमेंट इलेक्टिव कोर्सेज नहीं है, स्किल एनहांसमेंट इलेक्टिव कोर्सेज भी नहीं है, स्किल एनहांसमेंट कोर्सेज भी नहीं है। ठीक है, तो सही आंसर है A and A and B. Okay, वैसे तो देखिए यहाँ पर कोर्सेज सेलेक्ट करना एक बच्चे के लिए ओपन है बिल्कुल, वो चाहे तो जो मर्जी इलेक्टिव जो मर्जी मेन सब्जेक्ट अपना सेलेक्ट कर सकते हैं, बट स्किल एनहांसमेंट और एबिलिटी एनहांसमेंट के लिए जो आप एक बार कोर्स सेलेक्ट करते हो वो फिर आपको फॉलो करना पड़ता है। ठीक है, Which of the following methods are learner centered teaching methods? So learner centered जिसमें लर्नर फोकस्ड होते हैं, लर्नर के पास, स्टूडेंट के पास एक पूरा अधिकार होता है कि वो स्टूडेंट टीचर से कुछ भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, कुछ भी मतलब टॉपिक रिलेटेड कुछ भी। ठीक है, एंड uh, जिस तरीके से वो पढ़ना चाहते हैं, जैसे वो पढ़ना चाहते हैं, तो वो टीचर को बोलकर उस तरीके से पढ़ सकते हैं। So learner centre teaching methods में क्या क्या चीज़ें आती हैं? एक तो इसमें एक्टिव लर्निंग आती है कि बच्चों के हिसाब से अगर पढ़ाएँगे तो वो बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ आती है कोऑपरेटिव लर्निंग, इसमें बच्चे एक साथ मिलजुल कर पढ़ना लिखना सीखते हैं, ये भी सही है। Inductive teaching and learning, so inductive teaching and learning भी सही है लर्नर सेंटर के रिगार्ड में। पैसिव लर्निंग यहाँ पर नहीं होती है, पैसिव लर्निंग आपकी टीचर सेंट्रिक मेथड में होती है। ठीक है, तो सही आंसर है A B and C only, that is option number one. What is true about non formal learning environment? Non formal learning environment क्या होता है? Learning does not take place in structured way. Okay, non formal, देखिए फॉर्मल लर्निंग होती है जो स्कूल में बहुत स्ट्रिक्टली पढ़ाई जाती है, नॉन फॉर्मल होती है जो आपको गेम्स के थ्रू, इनफॉर्मल भी इसको बोल सकते हैं, जो गेम्स के थ्रू, पजल्स के थ्रू बच्चों को सिखाई जाती, पोएम्स के थ्रू बच्चों को सिखाई जाती है। ठीक है, सो इसमें कहा गया है नॉन फॉर्मल के अंदर कौन कौन सा आता है। ट्रू स्टेटमेंट्स हमें देखनी है। Learning does not take place in structured way, so structured way में टीचिंग नहीं होती है, लर्निंग नहीं होती है, ये बिल्कुल गलत है। स्ट्रक्चर्ड वे में होती है, एक प्लान तो पूरा करना ही पड़ेगा ना, अगर बच्चों को पोएम के थ्रू भी पढ़ा रहे हैं तो वो प्लान चीजें होती हैं। ठीक है, अगला है हमारे पास does not aim at certification, इसमें सर्टिफिकेशन भी मिलता है, ट्रू बोला है तो गलत होगी ये। Learning takes place in a structured manner, structured manner में लर्निंग होती है। ओके, सो देखिए स्टूडेंट्स, इस वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि learning takes place in a structured manner, तो स्ट्रक्चर्ड मैनर में ये होती है। देखिए यहाँ पर नॉट था, यहाँ पर सही होगा ये, ठीक है। Takes place outside formal educational structure, takes place outside formal educational structure, उससे थोड़ा सा बाहर ये निकल के काम करती है, ऐसा बोला जा रहा है। Intends to achieve pre determined educational objectives, pre determined यानी कि पहले से कुछ हमने ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड किए हैं कि आज बच्चे को हम पोएम के थ्रू या किसी भी तरीके से इनफॉर्मली ये टॉपिक सिखाएंगे, तो प्री डिटरमाइंड एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स इसमें होते हैं, जो कि बिल्कुल सही। सो, इस प्रश्न का सही आंसर है option number B, that is C and E only. Okay right, so I hope students यहाँ से आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए हैं। अगर आप चाहते हो कि इसी तर, इसी तरह की सीरीज को मैं कंटिन्यू करूं, जो भी नेक्स्ट यूनिट आप चाहते हो उस पर मैं ज़रूर एग्जाम से पहले क्विक MCQs के जरिए आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवा दूंगी। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.